हेलो बच्चों, उमीद है आप फिट फाट होंगे और अपनी एक्जामनेशन की जवरदस तैयारी कर रहे होंगे आपको सपोर्ट करने का सिरीज में हम लोग पहुच गया है चेप्टर नमबर 5 पे वन शॉट वीडियो क्लास 11 फिजिक्स के लिए चेप्टर नमबर 5 लॉफ मोशन और वन शॉट वीडियो का अम दुख जिकर करेंगे शुरू करने से पहले मैं आपको याद दिला दू कि जो वन शॉट वीडियो है अरवीन सर वन शॉट वीडियो ये औरों से डिफरेंट है अभी बताऊंगा कैसे डिफरेंट है अगर आपको ये पसंद आता है वीडियो तो लाइक करने में आपको कुछ नहीं जाता अर्विन सर्क को motivation आता और एक बात अगर ये वीडियो helpful हो आपके लिए तो आपके अपने किसी एक दोस्त को ये वीडियो शेर जरूर कीजेगा क्योंकि उस दोस्त का भला होगा और मुझे positive motivation मिलेगा कि मुझे आपके लिए और अच्छे वीडियो बनाने हैं और आपकी तरफ से मुझे गुरुदक्षणा होगी जिसमें आपको कोई खर्चा नहीं लग रहा है वीडियो पसंदा है तभी खैर आगे की चर्चा करते हैं स्टार्ट कि आखिर ये जो one shot वीडियो है ये औरों से अलग क्यों है क्योंकि इसके अंदर सारे टॉपिक्स अर्वी शर्वन शॉट सारे टॉपिक कवर किये जाएंगे किसी बच्चे ने अब तक कुछ नहीं पढ़ा है तो भी ये वीडियो देखेगा तो काफी कुछ उसको नॉलेज मिल जाएगी यहां से वो यहां पहुँच जाएगा पक्का है बस ध्यान से वीडियो को समझते रहना है और अपने नोट्स भी बनाने है प्योर टीचिंग मिलेगी कोई फॉल्टू टॉक्स नहीं होगी जैसे मैं हेलफुल रहेगा तो उसका भी मैंने बंदोबस्त कर दिया है आप अर्विंद एकड़िमी टेलिग्राम चैनल जॉइन कर लिजे उसका लिंक डिस्किप्शन में दिया है वहाँ पर मैं इसके प्रेजंटेशन अपलोड कर दूँगा जैसे पढ़ाई में मैं डिस्किप्शन में लगा रहा हूँ यहाँ पर कई तरह के कोर्सेज हैं आप देख लें कि कौन सा कोर्स आपके लिए सुटेबल है और वो आपको बहुत अच्छी मार्च दिलाने में स्ट्रक्शम हैं कोर्सेज उमीद करता हूँ यह आप देखेंगे और अपके लिए सुटेबल कोर्स लेंगे आगे चलते हैं और पढ़ाई स्टार्ट करते हैं तो पहली स्लाइड आती है फोर्स अब देखें फोर्स तो मेकैनिक्स के अंदर समझ लीजे सुपरस्टार अमता बच्चन है क्योंकि इसके विना तो कुछ होना नहीं है तो अगर मैं बात चीत करूँ कि फोर्स किसे कहते हैं तो यह आप क्लास नाइज से पढ़ते आ रहे हैं शायद उससे पहले से भी पढ़ा हो कि फोर्स में भी डिफाइन अजेंसी एक पुश या पुल है जो फोर्स है वो एक एक स्टर्नल एजेंट है जो या तो चेंज कर देता है या करने की कोशिस करता है किन चीजों को यहाँ पर देखे तीन चीज़े लिखी है एक तो इस्टेट आफ रेस्ट पहली चीज अभी मैं इसको बताऊंगा भी अलग अलग दूसरी की डाइरेक्शन आफ मोशन चेंज कर दे तो स्टेट आप रेस्ट और युनिफॉर्म मोशन नमबर टू है और यह नमबर तीन है कि युनिफॉर्म मोशन कोई बौडी कर रहे है उसो पर फोर्स लगाएंगे तो uniform motion बदल जाएगा, uniform motion चेंज हो जाएगा, uniform नहीं रहेगा और direction बदलना है तो भी force की आफशक्ता होगी तो ये तीन चीजें force आपको करके दे सकता है कि करके हम लोग देखते चलेंगे आगे आगे बात करते हैं कि effects produced by force force के effect क्या होंगे ये सब आप जानते हैं लेकिन सारी चीज़ बताते हुए force can change speed of an object किसी की speed बदल सकता है force किसी का direction बदल सकता है force और shape change कर सकता है force तो ये आप जानते हैं कि speed बदलेगा या direction या आप दबा देंगे किसी चीज़ को पिचकनी वाली है तो shape भी change हो जाएगा अब इसमें law of inertia आता है इसके लिए गैलियो साब जिसे आप father of physics बोलते हैं उन्होंने दो experiment किये और भी कियों होंगे जो हमारे course से linked है उसकी बात में कर रहा हूं inertia से दो बड़े important experiment किये और उससे कुछ conclusion निकाला जो law of inertia के बारे में कहता है पहला जो उनका experiment था जो आप देख रहे हैं उन्होंने एक उचाई से slope से जहां ढलान होती है वहाँ पे एक body को नीचे छोड़ा तो उन्होंने देखा इसकी speed बढ़ गई इदर इस body को यहाँ चोड़ेंगे तो इसकी speed बढ़ गई इदर arrow ठीक से बना दूँ कुछ अजीब सा बन गया है और जब वो इस body को slope की विपरीद दिशा में यानि upward direction में चड़ाने के कोशिस करते हैं तो यहाँ पर speed घटने लगी यहाँ बढ़ने लगी यहाँ घटने लगी तो उन्होंने इससे यह inference निकला कि अगर हम धलान से छोड़ते हैं तो बढ़ती speed और धलान पर चड़ाते हैं तो घटती speed अगर हम धलान रखे ही ना समतल लग दें तो speed ना बढ़ेगी ना घटेगी इसका मतलब यानि वो uniform speed रहेगी तो यह इन्होंने तीसरा चीज़ से पकड़ी कि जहाँ पर slope नहीं है horizontal motion है तो वहाँ पर speed में बदलाव नहीं होगा constant speed रहेगी एक experiment यह था समझ पाए कि बढ़ेगर किसी को slope नहीं दे रहे हैं तो जिस speed से वो चल रहा है वो maintain करके रखेगा अब दूसरा क्या है experiment दूसरे experiment उनने क्या देखा एक इस तरह का एक model लिया एक तश्तरी ली एक बर्तन लिया जो भी आप समझे एक object लिया उसमें यह जो part था inclination या slope दोनों के पहले वाले part में same था एक body को drop किया तो देखा क्या कि वो body जितनी height पे हाँ थी उतनी height को achieve करने के लिए चड़ गई उपर तो initial final position बराबर आ गई अब दूसरे वारे system में क्या किया कि इसके slope को थोड़ा सा और down कर दिया कम कर दिया slope कम कर दिया फिर भी क्या देखा उन्होंने कि यहाँ पर जो height थी इसको cover करने के लिए वो height उसने same रखी भले उसको distance ज़्यादा चलना पड़ा यहाँ पर distance कम था अब जिसको जैसे आप ऐसे मोड़ देंगे तो distance ज़्यादा हो जाएगा तो यह distance इसको अगर यह d1 यह d2 तो d2, d1 से ज़्यादा हो गया आप समझ पाए होंगे लेकिन इस height को achieve करने के लिए यह body आगे तक गई अब उन्होंने क्या किया कि यह जो slope था उस slope को खतमी कर दिया अब इस body को अगर आप छोड़ेंगे तो यह height अचीव करने के चकर में यहाँ पर distance ज़्यादा गई थी यहाँ पर infinite distance चली जाएगी कि भाई हमें height मिल जाए यह यहाँ पर क्यों गई क्योंकि height उसको achieve करनी थी तो ज़्यादा distance चली गई और height को हम अगर हम flat कर दें तो height achieve करने के चकर में ज़्यादा की जगा बहुत ज़्यादा यानि infinite distance चलती चली जाएगी तो इस बात से क्या उनकी समझ में आ रहा था उनकी बात में समझ में आ रहा था कि अगर किसी body को हम छोड़ दें तो वो जिस तरह के motion में है वैसे ही रह जाएगी वो change नहीं करेगी इसको भी चर्चा में लिया आते है पूरी बात आपकी समझ में आनी चाहिए तो इससे इन्होंने यही पताया आगे लाफ इनर्चा न्यूटन ने भी उसको और न्यूटन के शिष्च थे एक तरीके से कह लीजे बड़ा मानते थे गैलियों से बड़े इंप्रेस थे तो उन्होंने आगे की चर्चाएं भी की अब इनर्चिया किसे बोलेंगे एक्जामनेशन में आ जाए तो यह तो समझानी की प्रकरिया है एक्जाम में आए तो क्या लिखेंगे दा इन्हेरेंट प्रोपर्टी इन्हेरेंट मतलब उस प्रोपर्टी का एक अंदुरूनी गुड़ है अंदुरूनी गुड़ आप समझते है न जैसे की एक मिठाई है तो मीठी होती है समझ लीजे तो उसका इन्हेरेंट उसके अंदर है मिठास उसका कुछ निकाल नहीं पाएंगे मिठास तो इन्हेरेंट प्रोपर्टी आफ ए मैटेरियल बॉड़ी बाइ वर्चु आफ विच इट कैननाट चेंज बाइ इटसेल्फ इस स्टेट आफ रेस्ट और उनिफॉर्म मोशन इन इस स्टेट लाइन इस कॉल्ड इनर्शिया सिंपल सी बात इतनी है कि अगर कोई बॉड़ी किसी भी स्टेट में है तो वो बिना एक्स्टेर्नल फॉर्स के अपने आप वो स्टेट नहीं चेंज कर सकती कौन सी स्टेट होती है या तो वो रुकी हुई है युनिफॉर्म स्पीट से चल रही है युनिफॉर्म मोशन तो वो चेंज नहीं कर पाएगा और डायरेक्शन भी नहीं चेंज कर पाएगा तो यह इनर्शिया होता है इसी बेसेस पर तीन इसके इनर्शिया कह दिये जाते हैं एक है इनर्शिया आफ रेस्ट जैसे तीन टुकड़े किये गए थे उन्ही के तीन टुकड़े है तो इनर्शिया आफ रेस्ट क्या है कि अगर कोई बॉडी रुकी होई है तो विधाउट एक्स्टर्नल फोर्स वो चलने नहीं लगेगी अगर कोई किताब किसी टेबिल पे पड़ी है या यह पेन मेरे हाथ पे है तो यह अपने आप नहीं चल सकता है हम जब इसको धक्का मारेंगे एक्स्टर्नल फोर्स लगाएंगे तब ही हिलेगा यह बदमाश यह अपने आप नहीं हिल सकता है आप समझे रहे हैं तो यह कहानी एक परसन स्टेंडिंग इनने बस यहाँ पर जिसे बात लिखी है कि एक बस बैकवर्ट्स बेन बस सर्डनली स्टार्ट्स मूविंग आप किसी बस में बैठे हो और एकदम से बस चल पड़े तो आप जटका लग जाता है पीछे की तरफ या आप स्कूटी पर पीछे बैठे हों बाइक पर पीछे बैठी हों तो जब वो बाइक एकदम से चलती है स्कूटी चलती है तो आप कुछ घटका लगता है ऐसे क्यों? क्योंकि आप रेस्ट की पोजीशन में ही रहना चाहती है चाहते है या चाहती है तो body rest की position में रहती है और नीचे वाली आगे किसा कई बाइक के साथ तो यह हिस्सा वाई है नीचे वाला आगे चला गया तो आपको जटका लगता है पीछे की तरफ यह है state of rest और मैंने जो किताब की या pen का example बताया वो तो है ही साथ में दूसरा है inertia of motion यह motion कैसा है the tendency of a body to remain in state of uniform motion in a state line is called inertia of motion कोई body अगर move कर रही है एक state line में चल लिए सपोस करिए एक body और वो uniform motion में है तो यह uniform motion बरकरार रहेगा जब तक उस पे external force ना लगाया जाए तो यहीं लिखा when a moving bus suddenly stops a person sitting in it falls forward यानि बस में आप बैठे हैं या स्कूटी कह लिजे अगर स्कूटी पे चल रहे हैं आप पीछे बैठे हैं एकदम से जब break मारी जाती तो आप आगे जुख जाते हैं क्योंकि body आपकी move करते रहना चाहती है जब तक कि कोई external force ना लगा तो जटके में आगे चले गया अपने आप आप जब तक force ना लगा वें तब तक change नहीं होगी body या तो कोई धक्का आपको मारे या अपने आप अपने muscular push या pull को आप अंजाम दें ठीक तो यह motion की कहानी हो direction किसी भी body का direction अपने आप नहीं बदल सकता external force लगाएंगे तभी direction बदलेगा जैसे when a best takes a sharp turn जब बस शार्प turn लेती है तो जो लोग बैठे होते हैं वो उसी तरफ जुख जाते हैं जटका लगता उनको या bike पे भी कोई turn लेगा तो भी आपको लगता बाहर निकल रहे हैं तो यह क्या है inertia of direction यानि direction भी तभी चेंज होगा जब external force लगे खेर तो इनर्शिया की तीन different type में तीन type के इनर्शिया हो गए अब अगर इनर्शिया होता है किसी body का inherent property तो उसे पहचानेंगी कैसे किस body में ज़्यादा इनर्शिया है और किस body में कम इनर्शिया है तो इसका स mass ज़्यादा है उसका inertia ज़्यादा है और जिसका mass कम है उसका inertia कम है जैसे आपके घर में cycle खड़ी होती है तो आप थोड़ा सा force लगा कि उस cycle को हिला लेते हैं इनर्शिया of rest था ना वो नहीं चलना चाहती external force लगाया हिला लेकिन उसी की जगा अगर एक truck खड़ा हो जिसका mass cycle से बहुत ज़दा है तो आप क्या उसको हिला पाएंगे पूरा जोर भी लगाएंगी तो हिले का यह अपनी जगह से नहीं move करने वाला क्यों? क्यों क्योंकि उसका inertia ज़दा है क्यूंकि mass ज़दा है इसलिए आपको ज़दा force चाहिए उसके लिए तो inertia का पैमाना या inertia का measurement क किसमें कितना इनर्शिया जादा है ये मास से समझा जा सकता है बात मैंने एक्जामपल भी छोटा सा दिया जिसे बात पकड़ने में आए अब अगला आता है कॉंसेप्ट आफ मोमेंटम या लीनियर मोमेंटम तो जो मोशन होता है वो किस चीज़ पर डिपेंड करता है देखिए अगर एक काच है आपके घर में टेबिल डाइनिंग टेबिल रहती है उस डाइनिंग टेबिल पर माल लीजे मैं इस पैन को ड्रॉप करूँ नीचे उस पे गिराऊं तो शिशा नहीं तूटेगा लेकिन इस पैन की जगा मैं बड़ा सा पत्थर ले आऊं और गिराऊं तो शिशा तूट जाएगा सेम विलोस्थी जिस विलोस्थी से टकराता था उसी विलोस्थी से पत्थर टकराया तो इससे क्या समझ में आया कि जो फोर्स लगा या जो मोशन का डिपेंडेंसी है वो मास के उपर डिपेंड कर रहा है इसका मास कम उसका ज़्यादा तो टूट गया अब इसको मैं क्या करूँ इसी पैन को जिससे वो नहीं टूटा था काफी तेजी से मारूँ विलोस्थी काफी तेज कर दूँ तो अभी काफी तूट जाएगा इसका मतलब है कि मोशन विलोस्थी पे भी डिपेंड करता है तो मोशन मास पे भी डिपेंड किया और इसकी विलोस्थी बढ़ाने पर काफी तूटा कम विलोस्थी पे नहीं कि तूटा था तो velocity पे भी depend करता है, इसका मतलब क्या हो गया, कि एक motion की dependency, mass और velocity दोनों पर है, बाकी example कहीं लिखे होंगे, मैंने आपको अपनी तरीके से समझा दिया, तो यहां लिखाएदा above examples, यानि जो मैंने दिये समझ लीजे, effect of motion of a body depends both on its mass and velocity, और इस mass और velocity को एक नहीं physical quantity बोलते हैं, जिसे बोलते हैं, momentum, यह आप पहचानते हैं, 9th में पढ़ी थी, शायदी उससे पहले भी पढ़ी हो, मुझे नहीं मालूम, लेकिन 9th में तो थी ही थी, यह जो momentum जिकर कर रहे हैं, इसको बोला जाता है, linear momentum, आप chapter number 7 में, उससे पहले भी पढ़ेंगे, angular momentum भी, लेकिन यह कौ momentum क्या है, तो mass और velocity का product है, यह एक vector quantity होती है, यह दिखे लिखा हुआ, तो अगर मैं इसको और vector form में लिखूँ, तो मुझे इस तरह से लिख देना चाहिए इसको, कि यह momentum का direction किदर होता है, जिस direction में velocity होती है, उसी direction में momentum का direction होता है, तो vector quantity है, इसकी unit to unit SI तो आप जानते ही हैं, फिर भी kilogram, meter per second, ठीक है, और dimension लिखा हुआ, ml, t-1, तो यह momentum के जिकर है, बड़ा important है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि यह motion को बताता है, अब Newton के 3 law हैं, उसके बारे में थोड़ा-थोड़ा समझते हैं, फिर detail में समझेंगे कि करके, तो Newton के 3 law बड़े famous हैं, सब आप भी जानते होंगे, 9th में भी जहाते हैं, पड़ा था, तो अब यहां दिखते हैं, जो पहला law क्या बोलता है, जो law of inertia के नाम से भी जाना जाता है, कि everybody continues in its state of rest or uniform motion, in a state line, unless it is compelled by some external force, to change that state, तो यह वही बोल रहा है, कि अपनी state को वो body maintain रखेगी, जब तक कोई external force ना लग जाए, उसको मजबूर ना कर दे, अपनी state को change करने के लिए, यह Newton's आपका पहला law है, इसे law of inertia के नाम से भी जाना जाता है, ठीक, मैंने काफी चीजी slides अच्छी से बनाई हैं, जिसे आप इसका भरपूर फाइदा उटा सकें अपनी पढ़ाई में, उमीदे उठाएंगे, second law की बा to force, is directly proportional to the applied force, and a change takes place in the direction of the applied force, तो change जिस direction में होगा, वो applied force का direction होने वाला है, third law की बात करते हैं, to every action there is always an equal and opposite reaction, तो आप जानते ही कि हर action का equal and opposite reaction होता है, वो third law के अंदर लिखा हुआ है, अब एक एक करके, law हम लोग पकड़ेंगे और बात को आगे वढ़ाएंगे, तो पहले law का जिकर करते हैं, Newton's first law of motion, जो law of inertia के नाम से भी जाना जाता है, हम लोग ने discussion अभी किया है, तो this law states that everybody continues in its state of rest or uniform motion, in a state line, unless it is compelled by some external agency or agent force, this law consists of three parts, तीन parts मैंने जो समझायत है, वह ही लिखेगा है, पहला part क्या है, says that a body at rest continues in its state of rest, कोई body अगर अब rest में है, तो उस state को बनाये रखती है, वो rest में ही रहती है, दूसरी बात, second part, says that body in motion continues moving in a state path with a uniform speed, कोई body अगर uniform speed में है, तो वो उसको बदलना नहीं चाहती है, uniform speed में motion को बनाये रखती है, तीसरी बात, third part, says that a body moving with a uniform speed in a state line, cannot change itself its direction, यह direction का मामला है, तो अपने direction को change नहीं करती, तभी करेगी जब कोई external force आप लगा के उसको मजबूर करेंगे, यह इसके तीन पार्ट हैं, अब बात करते हैं, force की, अब यह जो पहला वाला law है ना, न्यूटन का, इस से ही force की एक definition आ जाती है, को कि हर जगा हम यह कह रहे हैं ना, कि अपना state change करेगा जब force लगेगा, अपना state change करेगा तो force लगेगा, तो आखिर यह force है क्या, सवाल उठेगा ना, कि force, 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 तो what is force, इसी का यहां पर जिक्र है, force can be defined as an external agency, which changes or tends to change the state of rest of uniform motion in a state line, तो इस force को define कर दिया गए, कि एक external agency है, जो किसी motion की rest में body है, उसको change कर सकता है, uniform motion को change कर सकता है, direction change कर सकता है, Hence, first law of motion gives a qualitative definition of force, तो first law, force के बारे में qualitative definition दे देता है, qualitative का मतलब जिसमें formula नहीं होता है, ऐसा समझ लें आप, वो quantification हो जाता है, quantitative हो जाता है, यह qualitative है, ठीक, तो Newton first law of motion also called law of inertia, इसको law of inertia भी बोलते हैं, यह आप से बाच्चीत होई गई है, कुछ examples होंगे इसके, वो भी दर्शन कर लेते हैं, जैसे based, पहला वाला है, based on inertia of rest, जो body रुकी है, वो रुकी रहेगी, जब तक force ना लगे, क्या है, when a horse suddenly starts running, the rider falls backward, अब ऐसे कई example है, कि horse जब दॉलेगा, तो rider जो होता, उसको पीछे जटका लगता है, dust is removed from a hanging carpet by beating it with a stick, एक carpet ले ले लेते हैं, उस पर जब डंडे से मारते हैं, तो धूल बाहर उलने लगती है, क्यों, क्योंकि धूल, तो rest में रहती है, आप में डंडे से carpet को मारा, तो carpet हिली, तो carpet पे धूलती, carpet पीछे हर गई, धूल टपक गई नीचे, टपक नहीं गई, हवा में उलने लगी, हलकी है तो, यह होता है, कि वो धूल वहीं रहती है, carpet उसको छोड़ के निकल लेती है, पीछे, डंडा मारने पर, यह होता है, state of rest, when we shake hand the branch of a tree, its fruits, नीचे टपक जाते हैं, आम आम निकलता, उसको हिलाओ, ब्रांच को, तो वो आम लटक रहा है, rest में, हिलाया आपने, टपक गया नीचे, क्योंकि उसकी शाखा जो है, वो आम तो rest पे रहना चाहता है, शाखा हिलने लगत है, coin falls into the tumbler when the card is given a sudden jerk, यह आपने experiment देखा होगा, इस तरह का glass लेते, यहां cardboard और यहां सिक्का, अगर तेजी से आप इसको hit कर दे, तो यह सिक्का इसके इंदर टपक जाएगा, क्योंकि यह state of rest में रहना चाहता है, तेजी से आपने card निकाल दिया, तो यह आगे नहीं जाए होंगे, based on inertia of motion, अब inertia of motion के उपर जो based examples हैं, when a horse running fast suddenly stops, तो rider आगे जुक जाएगा, भई आप घोड़ा दोड़ा रहे हैं, एक दम से रोख दिया घोड़ा, यह बाइक रोख दी, तो आगे जुकेंगे, यह क्या है, inertia of motion, body motion में है, तो motion में रहना चाहती है, आपने रोख दिय है, तब भी हुआ आगे बढ़ गई, कि आप motion में रहेंगे, फिर आप अपने muscles से उसको रोकते हैं वाई, गिरो नहीं, नहीं रोकेंगे तो लोड़क जाएंगे, एक person getting out of a bus, falls in the forward direction, आपने देखा होगा कि बस बस से जब आप उतरते हैं, तो जटका लगता है लोड़कने बिफोर टेकिंगे लॉंग जप, लॉंग जप से लॉंग जप आपने ओलंपियाड वे गएरे में देखा होगा कि लॉंग जप लेने से पहले, बॉड़क वो थोड़ा रन करता है, जिससे उसको वो इनर्शिया मिल जाए motion का, तो जब उचलेगा तो उसकी बॉड़क में ह जब करते हैं, तो उसमें जो चिंगारी निकलती है, वो चिंगारी टेंजेंशली निकलती है, बलब जो पत्थर से तेजी से गुमाता है ना, तो उसके ओपर जब लगाते हैं, तो जब काफी तकली, आपने देखा जरूर होगा इसी उमीद करता हूँ, तो वो वहाँ पर टेंजेंशली निकलती है, चिंगारी या, इससे क्या साबित होता है, कि चीजें डायरेक्शन नहीं बदलना चाहती हैं, जब तक मजबूर ना किए, टेंजेंशली निकलने का मतलब डायरेक्शन वही है, ये जैसे है, तो कोई चीज मूव कर रही है, यहां पर आई, और ब sticking to its wheels fly off tangentially आप cycle चलाते होंगे बाइक चलाते होंगे स्कूटी चलाते होंगे तो जब कभी पानी की बरसा तो कीचड हो तो कीचड में ले जाएंगे तो धाय से कीचड टेंजेंशली उचल जाता है पीछे और पीछे वाला अगर भीग गया तो फिर आपके खैर नहीं आप ये बड़ा काम का है और इसे आप ध्यान भी रखिए ये तीनों लौ का mother of all लौ है इससे law number one भी निकल जाता है law number two भी तो असली लौ क्या है असली तो सब है वैसे असली या सबसे important law न्यूटन का second law है ये दिमाग में रखिएगा तो second law क्या बोलता है ये वहाँ पे बाची आपके हम लोग कर चुके थे कि जो force होता है वो momentum का जो rate है change होने का the rate of change in momentum is called force तो force का direction जिस direction में momentum change हो रहा है अब the rate of change of momentum is directly proportional to the applied force इसे बलिग दिया था the change of momentum occurs in the direction of the force ये भी बातचीत आपसे हो गई थी तो ये number two law है इसी law से बात किया जाए ये देखिए magnitude लिखा हुआ है वरना तो आप vector form में ऐसे लिखते हैं ये इसका magnitude form है तो f को लिखते है dp upon dt और f is equal to में लिखा हुआ है और acceleration क्या जाए क्योंकि ये जो है dp upon dt यहाँ पर d upon dt कर दीजे और p को लिख सकते हो mv तो mv लिखते हो तो ये आजाएगा m dv upon dt और dv upon dt क्या होता है acceleration तो force की value acceleration के बराबर आजाती है ma और acceleration को v minus u upon t rate of change of velocity तो ये आपको पता ही है और इसको ध्यान लगिए एक unit force क्या होगा one unit mass और one unit acceleration m1 कर दो a1 कर दो एक newton का force निकर आएगा तो उसको आप define कर सकते है उस तरीके से ये dimension भी है mlt minus 2 इसको याद रखिएगा बड़ी काम आती है जगा जगा इस्तमाल होता रहता है इसका चलिए और कुछ इसी की definition से जो आप याद कर लीजेगा ध्यान कर लीजेगा सामने इसलिए लेके आया हूँ कि आपको तकलीफ ना हो तो absolute unit of force जो बात करें 10 absolute unit of force is that force which produces a unit acceleration in a body of unit mass m की value 1, a की value 1 तो जो force है उसे क्या बोलेंगे absolute force तो एक newton के लिए 1 kg और 1 meter per second square का acceleration तो 1 newton विल गया इसी तरह ये cgs system की बात करें तो 1 dyne is equal to 1 gram into 1 centimeter per second square ये dyne के लिए हो गया जो cgs unit of force होती है आगे दिखते हैं कुछ और force की units आएंगी gravitational unit of force कई numericals में ऐसा लिखा हुआ दिखेगा तो आप वहाँ सहज रहें या आपको मालूम रहें इसके लिए ये values दिखे लिखी हैं a gravitational unit of force is that force which produces an acceleration equal to g in a body of unit mass unit mass में acceleration g produce कर दे वो force बोला जा रहा है यहां यानि वो force कैसे लिखा हुआ दिखता है आपको kilogram force kgf ऐसे लिखे देखेगा कई जगा देखे हुँगे आप तो इसको अगर हम absolute force में बदलें या 1 kg weight लिखा हुआ देखेंगे 1 kg weight 1 kg force तो क्या समझेंगे इसको 9.8 से multiply कर देंगे आप तो 9.8 newton हो जाएगा यह ध्यान न किएगा यह लिखा हुआ कई जगा आपको दिखाई पड़ता है इसी तरह cgs system में बात करें तो 1 gram weight या 1 gf देखेंगे तो 9.8 डाइन्स हो जाएगा तो यह आपको पता होगा मैं सामने इसलिए लाया कि दिमाग में रहे Newton and dine के अंदर क्या relation है वो भी मैंने लिख दिया जैसे आपको कहीं किसी तरह तकलीफ का सामना ना करना पड़े 1 newton is equal to 10 की power 5 dine तो इस relationship को भी दिमाग में रखिए जैसे कहीं कोई परिशानी ना खड़ी हो अचा force के जो component form में लिखते हैं जो force का वो यहाँ पर लिखा हुआ है component form का मतलब Newton second line component form component form का मतलब x y z की direction में ऐसे समल लीजे ज़्यादा detail बताएंगे तो काफी वर्ट लगेगा तो f होता है dp upon dt हैनि ma अब इसको अगर हम component form में देख लें x y z की direction में तो f x की value जो x की direction में rate of change of momentum है या m into ax हो जाता है यह x f y f x f y f z एक दूसरे से independent होते हैं क्योंकि तीनों rectangular coordinate system में आते हैं perpendicular हैं एक दूसरे के तो f x की direction में max change हो रहा है f y की direction में may और f z की direction में ma z इस तरीके से ध्यानकी से बोलते हैं component form में force को लिखना अब कुछ बाते हैं जो conclusion important implications है newton की second law का उसको भी थोड़ा ध्यान दे देते हैं क्या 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 important point हमको पता लगते हैं the second law of motion is a vector law expressed as f is equal to m a यह vector law है दूसरा अगर force 0 है तो acceleration 0 हो जाएगा भई f 0 रखोगे तो mass तो 0 होएगा नहीं acceleration 0 हो जाएगा इसका मतलब क्या हो गया कि second law inconsistent with first law है first law नहीं यही तो बोला था कि कोई body अगर रुकी है तो वो तब तक नहीं चलेगी जब तक external force ना लगे तो force अगर 0 है तो कोई acceleration नहीं पैदा होगा उसके अंदर यह body रुकी रहेगी अगर रुकी हुई है पहले से तो तो यह in accordance with the first law है consistent है दूसरी बात करते हैं the second law is strictly applicable to a point particle यह second law हमारा point particle के लिए applicable होता है लेकिन फिर भी system of body के लिए लगा लेते हैं depending on the situation but is also applicable to a body or a system of particles provided F is the total external force on the system and A is the acceleration of the system as a whole आप समझे इस बात को कि यह है तो नियम एक point के लिए लिकिन कोई body अगर है हमारे पास उस पर अगर total force F लग रहा है और total उसका acceleration A है तो यहां भी F बराबर MA लगा पाएंगे हम वरना इस particle के लिए ही applicable था पहले total system पर force कुछ external F है external की ध्यार न कियेगा और उसका जो acceleration system का A है तो हम F is equal to MA लगा सकते हैं for a whole system for a whole body second law of motion is local relation यह एक local relation होता है जिस point पर कोई भी point पर जो acceleration है वहां पर force की गड़ना आप यह कर सकते हैं F is equal to MA अब यहां पहुचेंगे दूसरे point पर तो हो सकता acceleration यहां बदल जाए तो वहां पर force कुछ और निकल आएगा आप बात को पकड़ पा रहे होंगे force कुछ और बन जाएगा आगे यह बात हम मोने सीख ली की end the same instant अलग-अलग instant पर कहानी अलग-अलग हो जाएगी अब इसके आगे की बात्चीत कर लेते हैं कि consequences of Newton's second law Newton का second law का निशकर्श क्या है तो concept of inertial mass इससे निकलाता है और concept of देखे पहला कहा है the mass of a body gives a measure of the resistance or the opposition to a given force law of inertia की बात कर रहे हैं कि mass जादा है तो जादा force demand करेगा change होने के लिए tends to changes velocity दूसरा that is why m is equal to f by a is called the inertial mass of the body तो inertial mass of the body को हम बोलते f upon a यह कहलाता है inertial mass ठीक है आगे की बात करते हैं एक numerical है इसको solve करके देखते हैं बिटा हम लोग तो इसका मैं करता हूँ solution a bullet of mass 0.04 kg तो इधर data को लिख लेता हूँ mass दिया है 0.04 kg साफ में दिख्या विते speed of 90 meter per second तो यू दे रखा है 90 meter per second enters a heavy wooden block एक wooden block में यह कोई गोली थी और धस गई है and it is stopped after a distance of 60 meter जब धसी तो 60 meter कहानी यह चलिया गए what is the average resistive force exerted by the block on the on the block on the bullet यह block जो था यह इस bullet पर कितना resistive force लगा रहा है तो इसका ultimate velocity क्या होगा final जो की होगा 0 और s कितना चला है 60 cm यानि 0.60 meter अब यहाँ पर formula लगा देते हैं v square minus u square is equal to 2as 0 का square minus 90 का square 2a और s की जगा 0.60 यहाँ पर acceleration निकालेंगे तो acceleration की value आजाएगी minus 6,7 50 meter per second square retarding force क्या रहा retarding f is equal to ma होता है retarding force का मतलब है f ma तो mass कितना है यह mass लिखा हुआ है 0.04 और acceleration यहाँ से निकाला है क्योंकि यह हम इसको retarding force बोल दिये हैं इसलिए minus लगाने के आफशक्ता नहीं है अब इससे multiply करेंगे तो value आजाएगी 270 newton यह answer रहा तो मैं किनारे हट जाता हूँ और आप इसको note कर लीजे जैसे कि कोई confusion ना हो तो मेरे काल से आप में note कर लिया होगा आगे बाद देखते हैं इत्ती दियर में note कर लिया होगा या screenshot ले लिया होगा आगे देखते हैं जो की है impulsive force यह भी हमारे course में है तो impulsive force बोलते किसे हैं जब कोई force बहुत कम समय के लिए लगता है और एक finite momentum में change दे देता है तो उसे हम बोलते है impulsive force यह देखिए आँ लिखा भी है एक large force एक बड़ा force for a short time लगे और एक finite change in momentum आफर कर दे आपको तो उसे बोलेंगे impulsive force जैसे की cricket में न बॉलन ने बॉल की और batsman ने छक्का मारा बल्ले से तो bat और ball के बीच में जो connection है वो बहुत कम देर के लिए हुआ short time के लिए हुआ और जो force batsman लगाया है वो काफी तकड़ा लगाया है और change in momentum काफी तकड़ा मिलता है जाके 6 run पे गिरती है मतलब देखी पाया आप तो जब large force short duration के लिए लगे और एक finite momentum में change करे तो इसे impulsive force बोलेंगे यह दिमार्ट में रखिएगा तो examples force exerted by a bat while hitting a ball blow of a hammer on a nail आप एक kill को एक हतोड़ा मारते है तो वही है कि जब वो hit करता है तो एकदम छण भर में उस पे बहुत सारा आप force लगा देते हैं तो change in momentum दिखता है आगे बढ़ जाता है force experience by a person when he falls from a certain height on a marble floor उपर से गिरेंगे marble floor पे तो क्या रहेगा जब आप गिरेंगे तो अपनी weight के बराबर force लगाएंगे नीचे और समय बहुत कम लगेगा आपको रुखने में तो it is a impulsive force है और impulsive force काफी तगणा change in momentum देता है और change in momentum देगा तो the rate of change in momentum is known as a force वो force लगा देगा force से हडडी तूट जाएगी अपनी अर उपर से गिरेंगे में खेर अब जो यह impulse of a force है यह vector quantity है इसको j से दिखाते हैं ऐसे वो देखी मैंने आगे link भी दिया जिसे आपको सहूलियत रहे चीज़ों को समझने में तो impulse j is the total effect of a large force which acts for a short time to produce a finite change in momentum जैसा हम दोगने बातचीत की large force कम समय के लिए finite momentum में change impulse is defined as the product of the force and the time for which it acts and is equal to the total change in momentum तो यह देखी फॉन्मूला लिखा है इसको f into t की जिकर कर रहे हैं जो की बराबर किसके होता है total change in momentum के तो j की जो value यह magnitude लिखा हुआ है j की value होगी f into t जो बराबर रहेगा m v minus u change in momentum के impulse एक vector quantity है its direction is same as that of force force की जो direction होगी वही j की direction होती है और यह change in momentum जिस direction में है उस direction में j का direction होगा the impulse of a force is positive जो impulse है वह positive हो सकता है negative हो सकता है और zero हो सकता है depending on the momentum of the body increases, decreases और remains unchanged अगर change in momentum positive है तो j की value positive है देगी यह positive है तो यह positive change in momentum negative है तो j negative है और change in momentum अगर कुछ नहीं है, zero है no change तो impulse भी हमारा zero है no change dimensions क्या होगी MLT minus one और SI unit जैसा लिखा हुआ है kilogram per meter second तो this is impulse of a force आगे भी इसकी चर्चा भी जारी रहेगी अब impulse momentum theorem क्या होती है तो impulse momentum theorem यह जो लिखी यह होती है यह क्या है, change in momentum पहले का initial momentum, final momentum तो यह क्या है change in momentum यहीं क्या लिखा मिलेगा, the impulse of a force is equal to the total change in momentum produced by the force the relationship between impulse and momentum is known as impulse momentum theorem यहीं हमारी क्या है impulse momentum theorem तो बड़ी छोटी सी बात है, कोई tension नहीं आगे बढ़ते हैं किदम और graph से अगर निकालना होई impulse तो कैसे निकालेंगे तो measurement of impulse by graphical method अब यह क्या, वहने constant force acts on the body यह y axis पे देखिए force है, f और x पे time है तो जब constant force बोलोगे तो force तो बदल रहा ही नहीं है यह force तो बराबर इतना लग रहा है, देखिए क्योंकि fixed force है, constant force है उस समय अगर हमें momentum निकालना है किसी time t1, t2 के बीच में, यहाँ t1, यहाँ t2 इनके बीच में तो इसका जो area होगा, area under the curve यहनी a, b, c, d, a, b, c, d यह area क्या दिखाएगा, f into t यहनी impulse of the force यहीं पर यहाँ लिख रहा है area of rectangle, a, b, c, d, magnitude of impulse of force f in time t और यह value, f into t निकलने वाली है तो यह constant force के हिसाब से था अब अगर यह constant force ना होके variable force हो, तो फिर क्या होगी चर्चा, तो इस force जाएगा बदल, यह देखिए यह क्या है, यह force जो है यह constant नहीं है तो यह देखिए कभी कम force था, कभी जादा force था फिर कभी कम हो गया इसे बोलेंगे variable force अब इस time t1, t2 के बीच अगर impulse हमको निकालना है तो हम इसका area निकाल लेंगे अब आप जानते हैं कि कोई irregular figure का area निकालना हो irregular graph का area निकालना हो तो वहाँ integration हमारी मदद करता है, तो कि regular figures तो हैं नहीं, पिछले वाला तो rectangle था, तो rectangle का area तो length into lb, length into breath निकाल लेते हैं, लेकिन यहाँ तो न length है, न breadth है तो यहाँ पर integration लगाते हैं हम लोग तो the area under the force time graph gives the magnitude of the impulse of the given force in given time interval, यह दिखे 0 से t तक, यह 0 से t लिखा अगर इसको 0 माने तो, otherwise यह integration के limit लगा दीजेगा t1 से t2, बास समझ में आ रही होगी आपको f dt और यह area निकाल देगा, जो area impulse को show करेगा in case of variable force, बड़ी छोटी छोटी बाते और सरल बाते हैं, अगर आप ध्यान पूर्वक उसको समझ रहे हैं तो, अच्छा अब इसके practical applications, जिससे की और बहतर तरीके से आप समझ पाएं, impulse के एक cricket player lowers his hand while catching ball, जब ball को catch करते हैं तो आपने देखा होगा कि थोड़ा सा आथ पीछे करते हैं, इसलिए impulse हमें कम महसूस हो, impulse का क्या मतलब है, ज़्यादा force कम समय के लिए, चपक जाएगी बोलके के, तो पीछे अटा लेते हैं, ताइम को बढ़ा देते हैं, तो जब हम F into T में टाइम को बढ़ा देंगे, तो impulse will be कम, क्योंकि कम समय के लिए नहीं, ज़्यादा समय के लिए force लगेगा, तो आप थोड़ा उससे बच जाएंगे force कम लगेगा समझ लिएगा, तो force जो होता है, वो rate of change in momentum रहता है Newton के second law के basis पर जब आप time को बढ़ा देते हैं, तो force हमारा reduce हो जाता है जैसे कि माली जे नीचे गद्दा बिछा दीजे उपर से कूट पढ़िए, तो चोट नहीं लगेगी क्योंकि गद्दा जब कूदेंगे तो गद्दा थोड़ा दबेगा ना, रूई का गद्दा, तो आपको time बढ़ा देगा, force कम लगेगा, वरना क्या होगा, आप ऐसे ही कूट पढ़ेंगे तो चोट लग सकती है, एप person falling from a certain height, अब यही शायद मैंने बताया आपको, heaps of sand, heap मतलब मिट्टी का धेर है, मिट्टी की धेर पे कूट तो कुछ नहीं होता है, ऐसे concrete पे कूट जाएंगे, cement पे तो हड़ी तूट जाएगी, auto mobiles में car buses में shockers provide किये जाते हैं, तो जटका लगता है, तो थोड़ा time बढ़ा देता है, तो जटका कम लगता है, shocker खराव हो जाए तो खट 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 लगता है, बहुत बहान है का आपने देखा होगा, बड़ी मुश्किल हो जाती है, buffers are provided between the baggies of a train, जो तो ट्रेने को केच हो, दो ट्रेनों के कोच जो होते हैं, उनके बीट में buffers होते हैं, जब break मारता है, तो तो तोड़ा, ऐसे दपते हैं, उनना खड़ाक लड़ जाएंगे आपस में, चाइना वेर्स are packed in straw before packing, अब जो चाइना वेर्स, जो क्रॉकरी का आइटम होते समझ लीजे, उनको जब pack करते हैं तो उसमें देखिएगा तो एक तो कभी कभी पेपर लपेट देते हैं, और वरना एक घास पूस सा आता है, क्या बोलेंगे ब्राउन कलर का, जैसे कूलर में घास नहीं लगती, वाली उस टाइप का आपने देखा होगा, जिससे वो आपस में लड़के तूट ना जाएं, वो भर देने से क्या होगा, कि जब वो लड़ेंगे आपस में, तो थोड़ा सा उनको टाइम बढ़ जाएगा, क्योंकि बीच में पेपर की कुशनिंग है, या उस घास पूस की कुशनिंग है, जिससे फोर्स कम लगेगा और तूटने का खतरा काफी कम हो जाएगा, एक कुशन है, इसको करके देखते हैं, तो एक बैट्समैन हिट्स बैक के बॉल स्टेट इन दा डिरेक्शन अफ दी बॉलर, एक बैट्समैन ने बॉलर को हिट कर दिया बैट से, जिस स्पीड से बॉल आ रही थी, जिस स्पीड यानि 12 मीटर पर से आ रही थी, और ये बैट अगर मान लीजे तो इसने वापस ऐसे हिट कर दिया 12 मीटर पर से, इसे आप यू माने, इसे आप वी माने, अभी समझेंगे, इतनी बॉल का मास है, इतनी बॉल का मास है, तो देखें, इमपल्स कितना होता है, इमपल्स की वेलू होती, चेंज इन मोमेंटम, इमपल्स अगर निकालना है, तो ये क्या है, चेंज इन मोमेंटम, ये तो समझाने के लिए लिखा है, वरना इतना लिखने की जगा, आप क्या लिखेंगे, अगर ये डिरेक्शन हम पॉजिटिव ले रहे हैं इधर का, तो ये वी हमारा निगेटिव डिरेक्शन हो जाएगा, तो वी माइनस यू माइनस ट्वेल और माइनस ट्वेल ये तो पॉजिटिव ही है, ये चेंज इन मोमेंटम है, यानि 0.15 और ये आपका जाएगा जुड तो जुड के आ जाएगा चौविस, तो माइनस लिख दो बाहर, इंटू 24, यानि याया माइनस 3.6 न्यूटन पर सेकेंड, एफ इन्टू T है न, तो उसी का यूनिट, एफ मतलब फोस, न्यूटन मतलब और T का यूनिट सेकेंड, तो इस भाशा में लिख दीजे, माइनस 3.6 न्यूटन पर सेकेंड, इसमें निगेटिव साइन क्या इंडिकेट कर रहा है, कि डिरेक्शन आफ इंपल्स कि दर है, फ्रॉम बैट्समें टू बॉलर, तो निगेटिव साइन सोज, साइन शोज, इंपल्स इस फ्रॉम बैट्समें टू बॉलर, कैसे बैट्समें टू बॉलर, क्योंकि इसी डिरेक्शन को तो निगेटिव लिया था, यह तो बैट माना था हमने, इधर वाले को प्लस, इधर वाले को निगेटिव, यह देखो, तो अगर यह निगेटिव आया तो इंपल्स का चोटल चेंज ऐसे आएगा, तो मैं हटता हूँ, इसे आप स्क्रीन शॉट ले ले लें, या पॉस करके नोट कर लें, फिर अगला एक इंटरस्टिंग सवाल लेते हैं, अब तक नोट कर लिया होगा आपने, आगे देखते हैं, अगला फिर नुमरकल है, तो यहां बोलाए, एक बॉल मुविंग विद मुमेंटम आफ फाइव केजी मीटर पर सेकेंड स्ट्राइक्स अगेंस्ट वॉल एट अन एंगिल ऑफ फॉर्टि फाइव डिग्री, यह देखिए, एक हमने वॉल बना दी, इससे कोई बॉल ऐसे स्ट्राइक कर रही है, पैतालिस डिग्री पर, and is reflected at the same angle, तो पैतालिस डिग्री से ही reflect हो रही है, तो अगर मैं इसको ही पैतालिस मालू reflection का, तो यह नॉर्मल है, तो 90-90 यह 45 हो गया, और यह भी इसी तरीके से 45 हो गया, इस तरह से बॉल का कारिकरम हो रहा है, अब कलर में तोड़ा change कर लूँ, जैसे बताते बनें आपको and is reflected at the same angle, calculate the change in momentum, तो मान लेते हैं कि शुरुवाती में जो momentum था, वो P था, जो A, B, C, D नाम देना चाहो तो A, B, C, और इसको N, E लिखनें दो, और C के बाद क्या आएगा, D, और यह रहा E, तो अब यहाँ यह जो P जा रहा है momentum, momentum वेक्टर कॉंटिटी होती है, तो इसके हम दो component कर लेते हैं, इस P के, क्योंकि दिशा इधार है ना, देखिए, इसकी दिशा, ऐसे है, तो इसके दो component करोगे, तो एक component आ जाएगा इस direction में, और एक component आ जाएगा इस direction में, यह 45 है, यह भी 45 हो जाएगा, तो यह value होगी P cos 45, और यह होगी P sin 45, अब दूसरा color लेते हैं, जिसे कि आप और अच्छे से समझ पाएं, अब यह returning back, momentum P, इधर है, अब इसमें, यह P1 था, यह P2 इधर जा रहा है, लिखा ना, reflected at the same angle, इधर यह जा रहा है P से ही, तो इसके component कर लो, तो इसके दो component लेते हैं, इधर हो जाएग जो कि हो जाएगा, P cos 45, और एक इधर हो जाएगा इस direction में, P sin 45, तो vertically आप इसको आप क्या करेंगे, हम दोनों momentum को analyze करेंगे, horizontally, vertically, component ले लिए है, ना, समझने के लिए, तो change in, in momentum in vertical direction, तो vertical direction में कितना change है, तो आप देख रहे हैं कि कोई change नहीं है, क्योंकि पहले भी इधर P sin theta था, white color से दिख रहा है, और blue color वाला भी P sin theta है, तो there is no change in the direction of vertical direction, अगर मैं y axis मानूँ, तो P y delta P y क्या हो गया, 0, कोई change नहीं है, दूसरी बात करते हैं, अब change in horizontal direction, change in momentum, momentum in horizontal direction, तो क्या change आएगा, आप पहले दिखिए, ये momentum इधर जा रहा था momentum, ये component ये component लिए P cos 45 इधर, और इस वाले का, जो blue वाले से लिए थे, P cos 45 इधर, तो ये direction हमारी minus है, इसको plus लेते हैं हमेशा, तो ये minus P cos 45 degree, V, MV हो रहा है न, ये V है इसे, तो P2 minus P1, तो P2 with direction ये minus P1, वो तो positive है, P cos 45, तो ये value हो गई, minus 2 P cos 45, value रगदो, minus 2, P कितना है, 5, और 45 कितना होता है, 1 upon root 2, इसको आप calculate करों कि तो minus 7.07 kg meter per second, ये value आ जाएगी, और negative sign क्या indicate कर रहा है, कि direction of change in momentum is away from wall, ये minus sign क्या दिखा रहा है, ये बता रहा है कि direction of change in momentum is away from wall, क्योंकि negative sign आपने इधर कोई consider किया न, तो positive था, इस तरह के से ये सवाल मैंने कराया, जिससे आपको जादा logic और concept clear हो पाए, इसको भी note कर लीजिए, हट जाता हूँ मैं, नीचे कर देता हूँ, जिससे आप screenshot ले पाने की हालत में आ जाएं, और ये question है, ये question अगर आपकी समझ में आएगा, तो ये बाकी concept के लिए भी काफी helpful हो जाता है, खैर note किया होगा, आपने थोड़ा उपर कर देना चाहिए मुझे, ये साब यहां तक पहुच गए, मैंने खाल से ये आप प्यार से note कर पा रहे होंगे, चलिए एगली बात देखते हैं कि Newton's का third law क्या है, दूसरे law की कहानी तो बन गई, तो मैं यहां करर फिर से green पकड़ लेता हूँ, और, अब Newton's third law बड़ा ही easy है, लेकिन थोड़ी समस्दारी चाहिए इसमें, action reaction आपने नाम सुनाओगा, इसा ही लोग बोल देते हैं, वो Newton का तीसरा law है, कि to every action there is always an equal and opposite reaction, equal होगा, opposite होगा on different bodies, ये ध्यान रखने वाली बात है, कि action किस पे हो रहा है, तो reaction किसी और पे होगा, action reaction दोनों equal and opposite होते हैं, on different bodies, ये ध्यान रखने वाली बात है, अभी फिर से बोलेंगे different bodies, reaction is equal to minus action, दो बॉल आपस में टकरा गही है, ये B जैसे आप दिख रही है, तो ये B ने A को ठोकर मारी, तो force on A due to B, अयाला कितना होगा, force on B due to A, ये दोनों का value बराबर है, लेकिन दोनों का direction उल्टा है, एक इधर, एक उधर, तो vectorally लिखेंगे तो ऐसे लिखेंगे आप, action reaction, और different bodies, इस पे B ने A पर धक्का मारा, और A ने B पर धक्का मारा, ये कहानी इस तरीके से चलेगी आपकी, तो यहाँ पर ये कहानी चलेगी, जैसे आपने देखा, a single force can never exist, ये क्या conclude करता है, ये कहीं पर single force नहीं होता, action के साथ reaction होगा ही होगा, आप action करें, reaction ना हो, ये संभाव नहीं है, तो there is no single force, और आप देखी पा रहे हैं, कि A पर जो B, A पर force लगा रहा है, और A B पर, यानि अल्टिमेटली दो बॉड़ी पर दो forces हैं, action reaction एक पर नहीं है, वहना आप कहें देंगे, cancel क्यों नहीं हो जाता, कई बच्चे पूछते, सार action reaction, आपस में cancel क्यों नहीं हो जाता, तो भाईया, cancel तो तब होता, cancel नहीं होता, दो लड़के टकड़ा गए, तो दोनों को जोट लग जाएगी, यह नहीं कि, खताम हो गया कट पिट के, तो the forces always exist in pairs, यह बात बड़ी मत्पूर है, कि forces single form में नहीं मिलेंगे, हमेशा pair के form में मिलेंगे, तो यह बात पकड़ने वाली है, चली आगे की बात करते हैं, अब some important points regarding third law of motion, Newton's third law of motion is applicable, irrespective of the nature of the forces, कोई भी force हो, यह Newton का तीसरा नियम, लगेगा ही लगेगा, action and reaction always act on different bodies, यह ध्यान अखिएगा, मैंने इसको काफी तरजी दिये, क्योंकि यहीं पर गड़बर हो जाता है, हम समझ नहीं पाते हैं चीज़ों को, the forces of action and reaction cannot cancel each other, यह क्यों कहीं cancel होता है, इसके भी चर्चाम मैंने अभी आपके साथ की है, no action can occur in the absence of a reaction, कोई action ऐसा नहीं होगा, जो reaction की absence में हो, यानि action, reaction, दोनों होंगे ही होंगे, force pair में मिलेंगे, single force नहीं मिलने वाला, ठीक है, आप समझ गयोंगे पूरी तरीके से, इसी के कुछ examples हैं, हमारे जीवन में, तो जैसे की Newton 3rd law के, की book kept on a table, एक किताब आप table पर रख देते हैं, यहाँ पर, weight लग रहा है नीचे, और इसका reaction लग रहा है उपर, तो R को लिख देते हैं, minus W, ध्यानकी का action लग है, किताब ने, किताब का जो weight लग रहा है, वो table पर लग रहा है, अपने पर नहीं लग रहा है, table पर लग रहा है, और table जो reaction दे रहा है, वो किताब पर लग रहा है, दो different bodies, खेर, while walking, we press the ground, action with our feet, slightly slanted in the backward direction, जब हम चलते हैं, तो हम अपने, थोड़ा स्तिर्चा होकर, पंजे से force लगाते हैं, जिसे हम आगे बढ़ते हैं, यह शुरुवाती दोर में, जब हम चलना शीकते हैं, तो इतनी practice हो जाती कि, अभी ध्यान नहीं जाता, तो action करते हैं, जमीन के उपर, और reaction मिलता हमें अपने उपर, और अगे बढ़ जाते हैं, यह action reaction की कहानी है, कुछ और बाते, it is difficult to walk on a slippery ground or sand, कोई फिसलन वाली जगा होगी, कि वहाँ पर आप action लगावेंगे, तो आपको reaction नहीं मिलेगा, लुड़क जाएंगे, या sand कहीं मिट्टी पड़ी हो, तो फिसलन हो सकती है, it is difficult to drive a nail into a wooden block, without supporting it, अगर आप किसी लकडी का फटा है, और उसमें आप कील ठोकने की सोचें, और इस फटे को पकड़े ना, ऐसा ही जमीन पे छोड़ दें, तो जब हम मारेंगे ना, बलब हवा में समय लीजे मार रहे हैं, तो ये गुसेगा ही नहीं कील इसके अंदर, इसको एक support चाहिए, जमीन पर रख देंगे जब आप, अब पकड़े लेंगे, मारेंगे, फट से कील गुश जाएगी, क्योंकि जब तक reaction, अभी क्या हवा में ऐसे मारेंगे, तो कहा reaction नहीं मिलेगा, और reaction नहीं मिलेगा, तो कील अंदर जाएगी नहीं, तो while swimming, ए person pushes water with his hands, in the backward direction, जब तैरते हैं, तो वो पानी को पीछे direction में ढगेला जाता है, जिसे हम आगे बढ़ पाएं, action हो रहा है पानी पर, अब पानी reaction कर रहा हम पर, जिसे हम आगे बढ़ पाएं, reaction का मतलब force के रूप में, allergic reaction नहीं, बात पकड़ में आई होगी आपको, आगे देखते हैं, horse and cart problem, तो आपने दिखाऊ का घोड़ा गाड़ी, या तांगा, तो तांगा में तो कई समान, कभी के दाट डोते हैं, तो ये समझ लीजे, वो समान डोने वाला, काट वाली गाड़ी ये घोड़ा यहाँ पर है, अब गोड़ा में बना नहीं पाता है, नहीं तो बना के दिखाता, तो ये घोड़ा क्या करता है, अपने पैर से न, ये जो कि जमीन पर force लगाता है, पैर से आगे बढ़ने के लिए, उसका reaction इधर मिलता है, अब ये जो reaction गोड़े पर मिला है, उसके दो component ले लो, एक horizontal component, एक vertical component, इसे H से लिखा, इसे V से लिखा, अब ये H वाला component, इस card को खीचने में आगे लिए तक माली जी, इस card पर friction force पीछे लग रहा है, friction force भी इस chapter में पढ़ेंगे, जिस direction में motion हो रहा होता है, उसकी opposite direction में, kinetic friction लगता है, तो ये जो friction ही पीछे लगेगा, तो ये जो force है H, उसमें से F कर देंगे, तो ये net force हो गया, जो आगे बढ़ाने काम आएगा, और ये जो force vertical वाला है, ये इसके weight को समालने के काम आता है, balance कर देता weight को, तो vertical motion नहीं होता, horizontal motion होता, vertical दोनों V और W बराबर है, अब F is equal to MA लगाने, अगर आप जाएंगे, तो force is equal to mass into acceleration, तो force हो गया H minus F, total force of the system, total mass कितना है, घोडे का और स्कार्ट का, तो M plus M, और ये रहा acceleration, तो यहाँ से अगर आप A निकालोगे, ये value आजाएगी, A is equal to H minus F, upon M plus M, बस कितना सरल है, पुरे system पे हमने Newton का, apply कर दिया, second law, ये कहानी हो गई, और third law की कहानी जो हम पढ़ रहे थे, वो third law में क्या था, घोडे ने, जमीन को, action किया, और reaction मिला, आगे बढ़ने के लिए, ये Newton का तीसरा, नियम था, आगे की चर्चा करते हैं, second law is the real law of motion, ये मैंने आपको पहले भी बताया था, कि second law, real law of motion है, उससे पहला law निकाला जा सकता है, और तीसरा law भी निकाला जा सकता है, तो इस law को आप पकड़ के रखीएगा, ये this is the real law of motion है, विसकल 2 M में होता है, आपका zero होगा, ये पहला law है, तीसरा इसी तरीके से निकाल सकता है, action reaction वाली बात, ठीक है, आगे समझते हैं, अब ये lift वाली problem रहती है, सवाल आपके सामने आ जाते हैं, उसको भी जल्दी से समझ लेते हैं, apparent weight of a man in an elevator और lift, आपने देखा होगा, तो actually वो जो हो रहा होता है, वो आपको अपना weight ज़्यादा लग रहा होता है, इसलिए जब lift उपर जाती है न, और आप अंदर खड़े होते हैं, तो आपको भारी पर महसूस होता है, किसी आदमी को अपना वजन reaction से पता चलता है, वरना वो पता नहीं कर पाएगा अपना वजन, जैसे आप किसी पूची बिल्डिंग से कूच जाएं, तो उस समय आपको reaction नहीं, तो आपको कैसे लगेगा, आप में weight ही नहीं है, अगर air भी हटा दें वहां से, तो एक दम आप लगेगा weightless है आप, जब गिरेंगे तब गिरेंगे, बात लगए, बहाँ समझ में आ रही है, तो जब reaction से हम पता करते हैं, हमारा वजन कितना है, तो reaction अगर ज़ादा है, तो ज़ादा वजनी लगने लगेंगे, reaction कम है, तो कम वजनी लगने लगेंगे, तो लिफ्ट जब उपर जा रही होती थी, तो उस समय, आप देखेंगे इसमें अभी, कि reactional force R, वो ज़ादा हो जाता है, तो मुझे घबराट होने लगती थी, अरे यह क्या हो रहा है, आप भी जाएंगे तो महसूस कर सकेंगे, अभी बसरते घबराएंगे नहीं, तो वेंदा लिफ्ट मुवस अपवर्ट विथ एक्सेलेशन, यह देखी, यह केस है, इस समय लिफ्ट उपर जा रही है, और उपर जाने का एक्सेलेशन A है, और यह जो बंदा खड़ा है लिफ्ट में, वेंट हमेशा नीचे काम करता है, तो Mg नीचे हो गया, और जिस लिफ्ट के अंदर खड़ा है बेस पर, उससे उसको रिएक्शन मान लीजे, R उपर मिलना है, रिएक्शन तो उपर ही लगेगा उस पर, तो यहाँ पर देखिए, R-Mg is equal to Ma हो गया, A, R-Mg, जितना बचेगा, वही तो Ma को सपोर्ट कर रहा होगा, तो यह आपका R-Mg is equal to Ma, यहनी R की value क्या हो गई, Mg plus A, अब दिखिए, जो R है ना, यह पहले पहला गर वो खड़ी होती लिफ्ट, तो उससे में R क्या होता, R बराबर Mg, अगर कहीं आप खड़े होते हैं चुपचाप, कोई motion नहीं है, तो जितना weight आपका लग रहा है, उसी के बराबर reaction force लग जाता है, तो R is equal to Mg, और यहाँ क्या हुआ, Mg से बड़ा है क्योंकि A भी जुड़ गया है, तो आपको ज़्यादा reaction महसूस होता है, आप खुद feel करते हैं कि आप भारी हो गए हैं, और बचपने में ए घबराट या पहली बार दूसरी बार आप लिफ्ट में जाएं, तो ए घबराट महसूस हो सकती है, अगर speed ज़्यादा तेज हो lift की acceleration, तो ज़्यादा फैसन लगेगा, घबरा जाएंगी आप, बहुत तेजी से lift उपर जाए तो, तो lift की एक proper speed होती है, जिससे वो जाती है, बहुत तेज नहीं जाती, नहीं हड़बढ़ाट हो जाएगी आपको और डर लगेगा, तो ये कहानी कपकी है, जब lift उपर जा रही है, अब lift अगर नीचे जाए तो क्या होगा, वो भी देख लीजे, ये देखिए, वें दा lift मुव्स डाउनवर्ड डायरेक्शन, तो ये दूसरा वाला केस है, इसमें acceleration नीचे है A, और R और M G आप पकड़ चुके हैं पहले, तो आप यहाँ पर क्योंकि motion नीचे है, तो M G माइनस R हो जाएगा, बढ़े में से छोटा घटाएंगे, तब इतुस डिरेक्शन में motion मिलेगा, और यही बराबर है M A के, तो R की value यहाँ से क्या जाएगी, M common ले लो, G माइनस A, इस समय आपका जो normal reaction होता है, उससे कम reaction है, G में घट गया है, जब lift नीचे जाती है, तो हमको लगता है हम हलके हो गए हैं, क्योंकि reaction force कम महसूस होता है, उपर जाते वक्पर भारी पन, नीचे जाते वक्पर हलका पन, ऐसा होता है जो आप समझ पाया, और मैंने बताने की कोशिस की, अब देखते हैं कि lift अगर, uniform motion में जा रही है, तो when the lift is at rest, या तो lift रुकी हुई है, या moving with uniform velocity, या तो lift रुकी है, तो R बराबर mg, और uniform velocity से भी जा रही है, उस समय भी acceleration शून नहोगा, तो यह तीसरा case है, जहाँ पर हमारा acceleration 0 है, तो उस case में क्या हो जाएगा, R minus mg बराबर, M into acceleration which is 0, तो R minus mg, बराबर 0, तो R बराबर mg, यह उतना ही reaction मैसूस होगा, जितना आपका weight है, uniform motion, और, या फिर रुकी हुई lift है, rest में है, खैर अगली बात देखते हैं, अब मालीजे कि यह, when the lift falls freely, इश्वर ना करें, लेकिन कभी ऐसा हो जाए, कि lift का उपर का, उपर का cable तूट जाए, जिससे उठा के लिए जाती है lift, तो क्या होगा, free fall में lift आ जाएगी, धड़ाम से नीचे, पंदरवे माले से, जब वो नीचे आएगी, तो जो उसके अंदर बंदा है, उसको weight महसूस ही नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर जी कितना होगया, सब कुछ शून नहीं होगया जी, कि बराबर वो जाने लगी, तो वहाँ पर a बराबर जी हो गया, अब यह आप जानी रहें कि a बराबर जी जैसे ही होगा, उसका reaction force क्या हो जाएगा, शून ने, उसमें कुछ reaction force नहीं रह जाएगा, तो इस तरीक, भाई यह भी आप समझ पाए होगया है, कि बोड़ी थी, यह mg नीचे लग रहा था, r उपर लेते हैं, और यह जो a रहा, वो नीचे की direction में a बराबर जी हो गया, तो आप formula लिखते थे, r माइनस नीचे जा रही है lift, तो mg माइनस r, is equal to, फिर यह mg, a g, ma होता है, और ma का मतलब mg, mg, mg कड़ गया, r बराबर zero आगया, तो reaction उसको zero मिलेगा, mathematically दिखाया, वरना इतना दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, वो mathematically मैंने show कर दिया, कि देखी reaction zero हो रहा है, जिसे कि आप जब problem आवे, तो उसको बड़े शांती से निप्टा पाएं, तो ये बात आपने पकड़ी होगी, कि लिफ्ट अगर टूट जावे उपर से, free fall की स्थिति आ जाए, तो उस समय क्या होगा, जो अंदर बंदा है, वो weightlessness महसूस करेगा, कि कोई वजन ही नहीं है उसके अंदर, वो अलग बात है कि एक दुरघटना हो सकती है उसके बाद, लेकिन आप समझ पा रहे हैं, कि ये issue खड़ा हो जाएगा, अच्छा भाई, अब अगली बात देखते हैं, बड़ा important, law of conservation of linear momentum, तो ये ध्यान न किये, किसी भी isolated system में, isolated system किसे बोलते हैं, वो system, वो क्रिया किलाब, मतलब आपको सरल भाषा मता है, मा लीजे कार है, तो कार बंद कर लीजे चारों तरफ से, और कार का बाहरी दुनिया से रिष्टा खतम हो जाए, मतलब बाहर क्या हो रहा है, इससे कार को मतलब नहीं, कार के अंदर मतलब नहीं, और कार के अंदर वालों को बाहर से मतलब नहीं, तो ये कार क्या हो जाएगी, isolated system, isolation का मतलब होता, एकदम अलक कर देना, जैसे आपने सुना होगा, ICU वेगरा में भी isolation ward होते हैं, किसी patient को isolation ward में रख देते हैं, कि वही वहाँ उसके पास कोई जायवाय का नहीं, बस वो डॉक्टर और नर्स साहब निगरानी करेंगी, नर्स मैडम निगरानी करेंगी, बास महारे तो isolated system का मतलब, कि ऐसा system में ऐसा कारिकरम हो रहा है, जिसका बाहरी दुनिया से कोई लेन देन नहीं है, ना लेना ना देना, तो isolated system में आपका जो linear momentum रहता है, वो conserve होता है, कहने का यहां मतलब है आपको थोड़ा और एक मिनट इस पर वैतीत करते हैं, मालीजे जैसे कि train का coach है, coach देता है train का डबा, अब वो ऐस तरीके से बना दिया गया है, कि उसकी बाहरी दुनिया से उसको कोई लेना देना नहीं, ना उस पर कुछ असर ना वो कही असर डालेगा, अब जो उसका momentum उसमें माली 10 लोग हैं, अब 10 लोग दोडने लगें धर से उधर, तो जब इधर से उधर दोडने लगेंगे तो उनका velocity हो जाएगा, पहले रुके थे velocity हो जाएगा, तो MV कुछ momentum आएगा, लेकिन सबकी जब MV आप जोडोगे, क्योंकि velocity तो directional होती है, तो net result अब भी 0 आएगा, जब वो शांती से बैठे थे, तो कहने का मतलब, linear momentum of an isolated system will not change, जब तक कि उसको पर कोई external force ना लग रहा हो, उस coach को कोई धक्ता मार देगा, तो जड़बड हो जाएगी, यानि जब तक कोई external force नहीं लगेगा, किसी isolated system का, जो linear momentum होता है, वो conserve रहेगा, यह ध्यान अखने वाली बात है, तो M1 V1 प्लस M2 V2 प्लस M3 V3 सब को जोड़ेंगे, तो यह value क्या होगी, यह आएगी हमारी constant, यह बात मैंने काफी बताई, बात पकड़ में आई होगी, एक कदम और आगे बढ़ाते हैं, अब यही for a two body system की बात की, यह एक body थी जो U1 velocity से चल लएगी थी, यह दूसरी थी U2 से एक ही direction में, अब यहाँ पर अगर U1 is greater than U2 है, तो थोड़ी दिर में यह तेज चल लएगी, यह दीरे चल लएगी तो टकरा जाएगी, यह टकरा गई, और during collision, और collision होने के बाद, इसकी velocity V1 हो गई, इसकी velocity V2 हो गई, और इस इन दोनों का जो खेल चला है, इससे बाहरी दुनिया को मतलब नहीं, और इसका असर ना बाहर है ना बाहर का असर इसके अंदर है, यह दोनों लोग आपस में लड़ मरें, तो उस situation में initial momentum, जो की था M1, U1 प्लस M2, V2 system का पुरे, तो पहले का जो momentum था, M1, U1 इसका प्लस इसका, इसको जोड़ा हमने, और यह final momentum के बराबर रहेगा, M1, V1 प्लस M2, V2, तो इससे दिखता है, पहले का momentum, बाद वाले momentum के बराबर है, अगर यह एक isolated system है, तो, यानि कोई external force जब तक नहीं लग रहा है, कोई तीसरा खिलाली भी आ जाएगा, तो एक अलग बात हो जाएगी, खेर, इसी तरह यह आपने पढ़ा होगा, नाइन्थ क्लास में भी जब किसी बंदूग से गोली दाखते हैं, तो practical application है, जो recoil of a gun, जब आप बंदूग से गोली चलाते हैं, तो बंदूग जटका मारती है, कोई कि बंदूग और बंदूग के अंदर गोली, वो एक उसका isolated system है, जब गोली निकलती है, तो तेजी से गोली निकली है, उसका कुछ momentum में change हुआ, पहले रुकी फसी थी, बंदूग के अंदर रुकी थी, तो जो momentum में change हुआ, वो यह जो पकड़ रखे हैं, बंदूग, उसमें भी momentum, हम उल्टी direction में हो, तभी तो दोनों 0 आएंगे, वोगी यह तो vector quantity है, direction मतलब है, यह इधर भागा तो इसको इधर भागना पड़ेगा, मास ज़्यादा इसलिए कम भागेगा, मास कम है इसलिए गोली बहुत तेज गई, तो पीछे जटका खाता है बंदूग, और अगर हम तरीके से इसको नहीं पकड़ेंगे, तो हमारे हाथ में चोट लग जाएगी, मास अब गोली चलाएं क्यों, लेकिन मुद्दे की बात यह है, खेर, अगली बात देखते हैं, कि while firing a bullet, the gun should be held tight to the shoulder, अब आप समझ गया होंगे कि बंदूग चलाते वक्त, आपको मजबूती से गन को पकड़ना पड़ेगा, बना जटका लगेगा, और कंदे या कलाई में मोच आ सकती है, टूट सकती है, when a man jumps out of a boat to the shore, the boat slightly moves away from the shore, आपने देखा होगा जो नौ रहती है, मैं बच्पन में काफी देखा हूँ, किया भी हूँ, बदमाशी, तो वो जो नौ रहती है, किनारे पर जब रहती है, जब आप उतरते हैं उस पर, तो नौ पीछे खिशकती है, वो कहानी वही चली आ रही है, आप का कुछ बदला, आप जब उसके इंदर बैठे थे, तो उस सिस्टम का मोमेंटम, किनारे पर शून ने था, आप आगे बढ़ गए कुछ मोमेंटम लेके, तो नौ को पीछे खिशक नहीं पड़ेगा, मास ज़्यादा है नौ का, इसलिए कम खिशकेगी, आपका मास कम है, M into V होता है न, आपका मास कम है तो विलॉस्टी ज़्यादा पकड़ी है अपने, लेकिन दोनों का एफेक्ट जीरो आएगा, और कोई एस्ट्रोनॉट किसी ओपन स्पेस में अपने जट में जाता है, तो उल्टी दिशा में कोई समान फेकता है, जिससे उसको वापस स्पेस जट में जाने में मदद मिल सके, अब यही कुछ बाते हैं, और इसी की बात समझें अगर, तो rocket and jet planes works on the principle of conservation of momentum, rocket और jet plane भी होती हैं, जो वो इसी conservation of momentum पे काम करती, जो fuel निकालती हैं, उसी का momentum लगता है, वो उरको आगे उप्री दिशा में ले जाता है, explosion of a bum, देखें एक bum है, रखा हुआ bum समझ लीजे, और यह दग जाता है, और इसके मान लीजे 5 टुकड़े हो जाते हैं, उने को तो 50 हो सकते हैं, पांच टुकड़े हो जाते हैं, तो इस समय इस bum जब यह ठंडा पाड़ा था, मतलब रखा हुआ था rest पर, तो momentum कितना था 0, क्योंकि M into V करोगे, तो इस समय तो V 0 है, rest पर है, तो इसका जो initial momentum है, वो 0 है, अब यह तूट गया, पांच टुकड़ों में, कोई टिकड़ा इधर भागा, कोई टुकड़ा उधर भागा, कोई टुकड़ा उधर भागा, लेकिन जब इन सब का momentum जोड़ोगे, जैसे इधर जोड़ा है, velocity की direction से जोड़ोगे, तो यह दिको polygon बना दिया, यह मतलब इसका भी resultant शून न आएगा, जब polygon closed बनता है, vector आप पड़ चुके हैं, तो उससे में क्या देखते हैं, कि इसका resultant शून न है, यानि इसका जो momentum आएगा, जब आप जोड़ोगे, तो इसका momentum भी 0 आएगा, क्योंकि initial 0 था, इसलिए यह भी 0 बना रहेगा, जब तक बाहर से force न लगे, explosion अंदूरी नहीं force है, internal forces से कुछ नहीं उखड़ेगा, external लग जाएगा, तो कहानी अलग हो जाएगी, bum दगा है, तो internal force की वज़े से दगा है, इस वज़े से, यह momentum और यह momentum, दोनों का momentum कंजर्व होगा, 0 अगर पहले था momentum, तो पांचों टुकडों का जोड मारेंगे, तो भी शून नहीं निकलेगा, एक numerical आता, इस numerical को करते हैं बेटा, फिर देखते हैं आगे, लिखा, एक 30 kg शेल, इस फ्लाइंग एट 48 मीटर पर सेकेंड, इसका 18 kg का एक पार्ट रुख जाता है, वाइल दर रिमेनिंग पार्ट फ्लाइज ओन, फाइंड दी विलोस्टी आफ दी लेटर पार्ट, देखें यह कोई था शेल, 30 kg इसका मास था, अब यहाँ पर यह, मेरे कहलें यहीं दखा दो, यहाँ पर दख गया, तो एक पार्ट तो रुका रहे गया, मतलब इदर बना रहे फोटो, जिसकी जो 18 kg का था, वो स्टॉप कर गया, और दूसरा वाला पार्ट, सेकेंड पार्ट, जो की मास में तो चेंज आएंगा नहीं, यह 12 kg का, इसकी velocity हमको निकालनी है, इसकी velocity क्या है, V1 कह देते हैं 0 है, हमें V2 निकालनी है, मास तो आपको देखी रहा है, इस initial velocity इसकी कितनी थी, 0, conservation of momentum, इसका momentum बराबर इन दुनों का जोड़ की momentum, बात खतम हो जाएगी, यानि अगर मैं इसको capital M बोलूं, और इसको M1 और M2 बोल दूँ, तो मैं क्या लिख सकता हूँ भई, M into U, initial momentum, final दोनों का जोड़ के, तो M1 V1, plus M2 V2, अब initial momentum कितना था, initial momentum में, अच्छा ये velocity थी इसकी, तो U था 48, 48 meter per second, 0 नहीं थी, इतने से ये movement कर रहा था, तो यहाँ पर mass था 30 kg, velocity 48 है, दूसरा था 18 kg, लेकिन इसकी velocity 0 थी, अगले वाला का था, 12 kg into V2, तो V2 की value कितनी है जाएगी, 30 into 48, upon 12, 12, 48 यानि 120 meter per second, ये आपका रहा answer, conservation अब ये क्या लगाया हमने, conservation, conservation of momentum, तो ये बड़े असानी से कर सकते हैं, ये सब सवाल, जैसे मैं बता भी रहा हूं, मैं भी slide, side में हट जाता हूं, इसका screenshot ले ले लें आप, या इसको pause करके note कर लें, जो भी सुविधा जनक हो, तो ये मैं हट गया, इसको आप बेटा जी note कर लीजे, और अगली बात देखते हैं, कहानी क्या है, तो ये note कर चुके होंगे, आगे बढ़ते हैं किदम, अब देखिए, ये देखिए, a number of forces acting at the same point, is called congruent forces, एक point cube, अच्छा एक चीज़ और बता दूँ, देखिए, वेक्टर में क्या होता है, कि मान लीजे, ये point O है, इस पे कई सारे forces काम कर रहे हैं, तीन ही बना देते हैं, तो हम लोग जो वेक्टर बनाते हैं न, वहाँ पे forces को दिखाने का तरीका होता है, वहाँ पे tail बनाते हैं, यानि जो तीन forces हैं न, अगर देखिए, ये point O है, F1 इधर है, तो मैं इसको F1 इधर बनाऊंगा, इसी direction में आगे, ऐसे लगाऊंगा, इसकी पूँच उस point पे दिखाई जाती है, F2 इधर है देखिए, तो F2 इधर लग गया, और F3 उपर जा रहा है, कुछ आसपास, तो ऐसे मैंने इसको अटाओ, किसे अटेगा, ये आपका F3 बन गया, बास समझें न, किसी point पर गर फोर्स लगाना है, तो उस point पर हम पूँच लगाते हैं, वेक्टर की, जिससे tail बोलते हैं आप, है ना, initial point बोलते हैं, और वेक्टर की भाशा यूज़ करेंगे तो, और इस तरह से वेक्टर दिखाते हैं, इस तरह नहीं दिखाते, देखिए, यहाँ कहीं भी बना भी होगा, तो गलत होगा, नहीं बना यहाँ पर, तो यहाँ पर यह तीन forces लगें, एक इधर देखिए भाग रहा है, एक इधर, एक इधर, ऐसे नहीं बनाते हैं, लोग figure, तो बात पकड़ में आई होगी, तो congruent forces क्या हुए, वो forces, 2, 4, 6, 10, जो भी हैं, एक ही point पे लग रहे हैं, तो उनको बोलेंगे congruent forces, और, a number of congruent forces are set to be in equilibrium, if their resultant is zero, सीधी से बात है, यह equilibrium में तब होगा, जब इसका resultant कुछ भी ना आवे, मतलब शून ना आवे, तो हम समझ जाएंगे, इसका resultant है शून, कोई motion portion नहीं होना, इसके अंदर, तो यह, vectorally आप जब जोड़ेंगे देखिए, एन तक, तो एक null vector आ गया है, और zero हो गया है, अच्छा इसमें एक बड़ी, मज़दार theorem है, लामीज theorem, वो भी देख लेते हैं, कहे को, वो क्या बोलती है, लामीज theorem देखिए, वो बोलती है, कि, अगर, केवल, तीन forces के बारे में हैं, ध्यान लखिएगा, three concurrent forces, तो यह पकट, चार forces होंगे, तो यह नहीं लगेगी, दो होंगे, तो यह नहीं लगेगी, तीन के लिए केवल, तो, it is state that, if three forces, इन forces का net result, तो zero आए गई होगा, साथ में एक relation, बड़ा interesting आता, जो सवाल निकालने में, काफी सही होग करता है, यह एक point ले लिया है, हमने, और तीन forces लगा हैं, यह अपर, यह F1 है, इधर F2 है, इधर F3 है, अब, अगर मैं F1 लिखूं, इसका ratio बराबर होता है, F2 अपाउन, F2 यह force है, इसके विपरीत, यानि F1, F3 में बनने वाला angle, जो की बीटा है, इसको sine बीटा लिख दूँगा, और यही चीज़ इकुलेंट होगी, F3, F3 का force इधर है, इसके opposite, यानि बाकी F1, F2 से बनने वाला angle गामा, sine गामा, यह relation holds true, और इस relation की मदद से, हमारी कई चीज़ें आसान हो जाती है, इसको बोलते हैं, लामीज त्योरम, तो लामीज त्योरम क्या है, जब तीन forces एक ही पार्टिकल पर लगें, और वो equilibrium में हो, तो यह relationship holds true, यह बात आप समझ गया होंगे, एक कदम और आगे बढ़ाते हैं, यह numerical सा आगे है, तो उसको कर लेते हैं पहले, देखें, यहां लिखाए वा है, determine the tensions T1 and T2 in the string shown in the figure, तो यह एक figure है, मेरे खाल से मैं लाल कलर लिख दूँ, बार बार कलर चेंज करने में, टेंशन होती, इसलिए अक्षन में है, उससे लिख देता हूँ, ग्रीन से थोड़ा बुद ग्रीन दिख भी जाता है, तो यह T1 यह T2 है, और इसका मेट 4 kg weight नीचे एक्ट कर रहा है, हमें निकालना क्या T1, T2, ब्लाइक पर दिखता नहीं है, तो T1 के हम क्या करेंगे, दो कंपोनेंट ले लेते हैं यहाँ पर, तो मैं इस T1 लग रहा है, force tension in the string, इसके दो कंपोनेंट लिए, एक कंपोनेंट इधर, और एक कंपोनेंट वर्ट कली इधर, अब इस T1 का, यह 60 डिगरी है, तो यह भी 60 डिगरी हो जाएगा, तो यह वैलू हो जाएगी, T1 कॉस 60 डिगरी, और यह कितना हो जाएगा, T1 साइन 60 डिगरी, यह कंपोनेंट, T2 इधर है, वेट इधर है, अब वापस हम लोग, ग्रीन बटन में आ जाते हैं, अब हम एक्लिबरियम इस्टैबलिश करते हैं, T1 साइन 60, किदार है, यह, यह किसको बैलेंस कर रहा है, 4 kg वेट को, तो 4 kg वेट को मतलब 4 kg वेट को, क्योंकि एक्लिबरियम में मोशन तो नहीं हो रहा है, अगर मोशन नहीं हो रहा है, तो एक दूसरे के बराबर है, तो 4 kg वेट का मतलब है, नूटन में 4 into 9.8, नूटन, दूसरा देखते हैं, जो कि T1 cos 60 है, यह T2 के बराबर है, इधर में मोशन नहीं हो रहा, तो T1 cos 60 degree is equal to T2, बात पकड़ में आई होगी, अब इसकी बात करते हैं, 3 by 2, तो 4 into 9.8 upon root 3 upon 2, और यह value हो जाएगी 45.26 newton, यह आया T1, इसी तरह T2 निकाल लो बेटा, तो अब हमें T1 मालूम चल चुका है, तो T2 की value क्या होगी, T1 cos 60 T1 कितना है, 45.26 and cos 60, cos 60 होता 1 upon 2, half, अब इसको आधा कर दीजिए, इसका value हो जाएगी 22.63 newton, यह अंसर होगी आपका, इस तरह से सवाल आप कर सकते हैं, मैं तोड़ा सा हट जाता हूँ, फिर आप इसको note करिए, और ऐसे सवाल आपको आने चाहिए, यह बहुत असान है, तो मेरे खाल से note कर लिया होगा इतनी देर में, एक कदम और आगे बढ़ते हैं, चलिए, बड़ा important topic आता है अपने पास, देखिए, बड़ा, मैंने तरीके से notes बनाने की कुशिस किये, जिससे बड़ा high level concept आपके दिमाग तक पहुचे, सब्सक्राइब भाषा में, free body diagram, कब इस्तमाल अदिक्तर होता है, motion of a connected bodies में, जो connected bodies हैं, वहाँ पर हम इस concept का इस्तमाल करते हैं, free body diagram का, अब अगला सवाल खड़ा होता है, free body diagram होता क्या है, जहां इस्तमाल करते हैं, तो समझ माया, अब देखिए क्या होता है, तो देखिए यहां पर दो बाते लिखी हैं, free body diagram यह और यह है, जब इस्तमाल होता है, when a number of bodies are connected together by strings, माल लीजे यह एक pulley है, एक weight इदर लटकर रहा है, एक इदर यह connected है आपस में, तो यह connected motion हो गया, together by strings, rods, etc., यह असान होता है, कि हम free body diagram को बना लें, for each body separately, उसमें से अलग एक body तोड़ के निकाल लेते हैं, अब ही दिखाएंगे, by showing all the forces acting on it, ध्यान रखिएगा, by showing all the forces acting on it, वो कितना लगा रहा है, इससे मतलब नहीं है, उस पर कौन-कौन से force लग रहे हैं, इससे मतलब है, अब यह देखिए, a free body diagram क्या होता है, यह लिखा हुआ है, FBD भी बोलते हैं इसको, free body diagram, जिसे आप short में, FBD भी बोलते हैं, यह FBD लिखा हुआ है, a diagram for each body of the system, showing all the forces exalted on the body, by the remaining parts of the system, called free body diagram, जैसे मैं इस system में, इसको काट के अलग ले लूँ, free कर दूँ इस system से, तो यहां मैंने यह एक बनाया, इसका body जो थी, इस पे लगने वाले forces, तो इस पे लगने वाला कौन था, इसका weight, mg, और उपर लग रहा है tension T, और उसके बाद जो घटना, जैसे कि यह body क्या है, motion motion जो कर रही होगी, वो अलग से देख लेंगे, acceleration motion दे रहा है, अब इस body में forces को, अब acceleration अगर नीचे है, इस समय, तो हम इसको, क्या लिख सकते हैं देखिए, हम लिख सकते हैं, mg, कि बड़ा है T से तभी तो नीचे जा रहा है, minus T is equal to MA, यह free body diagram FBD का इस्तमाल किया, और यह equation ने फट से निकाल ली, otherwise यहां हम सीधे attack करते हैं, पूरी body पर, तो हमारे दिमाग का खर्चा हो जाता, मतलब, पाखल हो जाते हैं, सवाल ना पाते हैं हम लोग, तो यह free body क्या है, कि किसी भी टुकड़े को निकाल लीजे, और उस पे लगने वाले forces, वो किस पे क्या लगा रहा है, इससे मतलब नहीं है, उस पे लगने वाले forces को बना लीजे, और motion को, equation of motion प्राप्ट कर लीजे, तो यह मैंने आगे बताया भी है, कि free body diagram को कैसे use करते हैं, लेकिन मैंने यहीं समझा दिया आपको, जिससे बात आप पकड़ पाएं, आगे मैंने इसी बात को, आपके लिए notes के तौर पे भी देने की कोशिस किये, कि देखिए tips for solving problems in mechanics, जो mechanics पढ़ रहे हो, इसमें problem या numerical कैसे solve करते हैं, क्या concept लगाते हैं, उसकी चर्चा, तो to solve a typical problem in mechanics, we use the following steps, draw a diagram showing various parts of the system with link support etc, पहले आप diagram show कर लीजे, जो कुछ ताम जहाम है सबके साथ, फिर क्या है, choose any one convenient part of the system, किसी convenient part को पकड़िये, जो आसानी से दिखाई पड़ रहा है आपको, draw a separate diagram of the chosen part, showing all the forces on the chosen part, by the remaining parts of the system, उस part पर जो जो forces बाकी system लगा रहा है, वो सारे mention कर दीजे, draw कर दीजे, and also by other agencies, a diagram of this type is called a free body diagram, मैंने भी आपको समझाया, FBD, तो free body diagram बना लीजे, अब, in free body diagram, include information about magnitude and direction of, forces that are either given, or you are sure of, या तो आपको पता है, या आप जानते हैं कि ये लगने वाला है, the rest should be treated as unknown, अब आकी सब कुछ unknown, कि तरह treat कीजे, और लगा दीजे, equate the net force, acting in a particular direction to its mass, times the acceleration produces in that direction, total को जैसे मैंने यहाँ पर देखिये, यहाँ पर क्या किया था, यह equation मना के, में के बराबर कर दी थी, यही वो चौतर नंबर का step है, कि mass को acceleration के बराबर रख दीजे, बाकी forces mention कर दीजे, तो इससे आपको connectivity यह कैसे करते हैं, इसका अंदाजा भी मिल जागा, यह point होगा, अगला point इसका पाँचवे नंबर का point भी, देख लेते हैं, यह देखिए, तो if necessary, we can follow the same procedure for any other part, बाई, अगर कोई दो unknown है, तो दो equation चाहिए, तो FBD कम से कम दो कहा होना चाहिए हमारे पास, the equations of motions obtained for different parts of the system, can be solved to obtain the desired results, तो यह FBD मैंने बताने की कोशिस की, कि आप इसको पकड़ पाएं, बढ़ी सरलता से सवाल लगा, निकलते हैं, और निकाले भी इसी से जाते हैं, एक important note जरूर ध्यान लखिए, कि inertial frame of reference में, वो क्या होते हैं, frame of reference which is either at rest, or moving with constant velocity, कोई भी frame of reference है, या तो वो रुका हुआ हो, यसे जमीन पर खड़ें, तो जमीन को मानते हैं, rest पर है, absolute rest तो नहीं है, यह मैं पिछले वाली चप्टरों में समझा चुका हूँ आपको, तो उस समय rest पर हो, या आप किसी मालीजी स्कूटर पर सवार हैं, बाइक पर, तो उसकी velocity सेम बनी हुई है, 40 meter per second से चलने हैं, सीधी रेका में, तो 40 meter per second से सीधी रेका में चलें, उस अवस्था को हम बोलते हैं, inertial frame of reference, यह बता चुके हैं, इसमें Newton के नियम valid होते हैं, यह नीचे लिखा हुआ है, लेकिन जो non-inertial frame होते हैं, जहां पर accelerated motion हो रहा हो, which is accelerated frame, यह आप ऐसी चीज़ पर सवार हैं, motorcycle पर, जो motorcycle speed में है, accelerate हो रही है, वैलिड नहीं होते, in non-inertial frame of reference, वैलिड है, inertial frame of reference में, यह देकिन लिख भी दिया, Newton's law of motion, are valid, in inertial frame of reference only, non-inertial में, यह valid नहीं होते, जिसे confusion, एक रत्ती का न रह जाए, एक कदम और आगे बढ़ाते हैं, जो connected motion का है, जो मैंने, आपको बताने की कुशिश की थी, कैसे इसको यूज करते हैं, तो free body diagram, जो मैंने अभी आपको बताया था, इसको काट के निकाल लिया, सोचा, और आपको जिसे सिखाया था, इधर इसका weight लग रहा है, mg, इधर था tension T लिखाया है, तो T, और acceleration इसका A नीचे था, तो इसकी equation बना दी, आपको दिखाया था न, mg, capital M, तो capital M लिख दे था, तो mg minus T, is equal to M A, बास पकड़ में आई, इसका बनाओगे देखिए, second बाल लेगा, तो ये body आपने ऐसे बनाई, इसको capital M लिखो, क्योंकि ये capital है, आप बना, ये छोटा M है, तो mass तो नीचे ही लेगेगा भाई, और tension उपर लेग रहा है, T, और acceleration उपर है, तो अब T बढ़ा हो गया, mg से, तभी तो उपर जा रहा है, तो T minus mg, is equal to M A, और इसको इक्वेशन है, और दो unknown है, इसको काट के निकाला, और क्या करते हैं, जो इस पे लगने वाले forces हैं मेंशन कर दीजे, और जो गिवन चीज़ें, acceleration वगएरा वो लगा दीजे, इसी तरह इसको काट के निकाल के लिए, और दोनों को solve करके, पुरे system का हिसाब किताब आपने बना दिया, और tension लगता की दर है, जहां आप बांदते हैं, उसकी opposite direction में, यहां आपने बांदा है, तो इसकी opposite direction में tension लगेगा, यहां की बात करें, आपको confused नहीं कर रहा हूं, just knowledge, यहां बनदा या इससे रगड़ रहा है जिसे, इसका tension यहां ऐसे हो जाएगा, जिस जगा यह बनदा है, या जिस जगा यह अटका हुआ है, उसकी विपरीच दिशा में tension होता है, तो यह बात पकड़िएगा, एक uniform string है, massless string है, तो tension same, अगर वो massless नहीं है, mass है उसके अंदर, तो हर जगा tension अलग-अलग, आपको massless ही मिलेगी वेसे, ठीक, और कहीं गाठ बान दी गई है, तो गाठ के इस तरफ एक tension, दूसरी तरफ दूसरा tension, यह जानकारी के लिए, जिससे आपको अंदाजा रहे, बाकी वो इतना सब 12th के एक्जाम में, कभी पूछा नहीं जाएगा, खेर आप बात समझ पा रहे होंगे, मेरे काल से छूड़ गई, यही है, अच्छा, अब अगली एक numerical आता है, इसको करने का प्रियास करेंगे हम लोग, तो देखिए, यह, two blocks of masses, M1, M2 in contact, यह M1, M2 contact में, lie on the horizontal smooth table, surface, ash on the figure, यानि कि, जिस surface पे रखे गए हैं, वहाँ पे friction कोई नहीं है, smooth surface बोल दी, as shown in the figure, the blocks are pushed by a force F, यहाँ से एक force F, इसको push किया गया है, if the two blocks are always in contact, दोनों blocks हमेशा, एक ही contact में हैं, what is the force at their common interface, इसके common interface यहाँ पर, क्या forces लग रहे हैं, यह हमें सीखना या बताना है, अब देखें, इन दोनों को, यह touch हैं आपस में, इनका मैं free body बनाने की कोशिस करूँ, FBD, तो, पहले वाला, अगर मैं अलग करना हूँ, M1, body, M1 पे force आप बाहर से एक लगा रहे थे, और इसके बीच में, M1 ने M2 पे force लगा या था, M2 ने M1 में action reaction, तो इस पे एक force मान लेते हैं, F लग रहा है, action reaction वाला, और दूसरी body जो M2 थी, इस पे, यही F इस दिशा में लग रहा है, थोड़ दूर बनाना चाहिए था दिख रहा है ना, action reaction, इस ने इस पे लगाया F, इस ने इस पे लगाया F, यह घटना टोटल यहाँ पे घट रही है, अब अगर मैं, इस acceleration की बात करूँ, कि दोनों साथी accelerate हो रहे हैं A से, तो टोटल body के लिए acceleration निकालू, F is equal to MA, तो A is equal to for a whole system, total force F, total mass M1 plus M2, बराबर है बात, अब यह second वाला system पकड़ लो, second वाले system में F force इदर लग रहा है, free body, और M, इसी दोनों चपकी चल रही हैं, तो acceleration same होगा, तो F is equal to MA लगा दो, F is equal to M, यानि M2 into A, दोनों का acceleration same है, क्योंकि दोनों हमेशा चपकी हुई है, अगर 60-60 नहीं चलती ही तो हो सकता है, आगे भाग जाती ही तो acceleration different हो जाता है, अब M2 लिखा, और A की जगा लिख दीजिए, यह F upon M1 plus M2, यह आपका इसके बीच में, interface वाला force निकलाया, कि M1 M2 पर कितना लगा रहा है, M2 M1 पर कितना लगा रहा है, यह small F लगा रहा है, यह answer हो गया आपका, तो इसको note कर लीजिए, फिर अगला भी एक सवाल करेंगे, interesting, तो यह आपने note कर लिया, note कर लिया होगा अब तक, और ऐसे सवाल मिले तो logically, conceptually आपको समझ में आना, चाहिए कि यह का कहानी क्या है, चली एक के दम वहर आगी चलते हैं, एक और numerical इसको भी करने का प्रियास करते हैं, as shown in the figure, three blocks connected together lie on the horizontal frictionless table, यह तीन blocks हैं, M1, M2, M3, और यहाँ पर देखिए, F4 से खीचा जा रहा है, आगे लिखा होगा, and pull to the right with a force, 50 Newton, इस capital F की जो यह F है, यह 50 Newton है, जो खीच रहे हैं, if M1 is equal to 5 kg, M2 10 kg, M3 5 kg, find the tensions in these strings, T1, T2, अब यहाँ देखिए, इससे बंदा है, तो T1 का direction इधर, इससे बंदा है, तो इससे दूर की तरब, मैंने कहा था न, जिदर बंदा हो, वो अवे, तो यहाँ पर यह बंदा है, तो यह अवे, यहाँ पर इससे बंदा है, तो यह अवे T2, और यह इस तरीके से जो खीच ने खीच लिया, T1, T2 निकालना है, free body, अच्छा, पूरी system के लिए पहले लगा देते हैं, force, F is equal to MA, for whole system, for whole system, तो F is equal to MA, F is equal to M1, plus M2, plus M3, into A, पूरी system के लिए लगा सकते हो, तो A कितना आएगा, F upon M1, plus M2, plus M3, force था 50 Newton, और यह 10, 20, 30, पांच, 10, 15 था, तो पांच, 10 और 15, value हो गई, 5 by 3, meter per second square, यह तो क्या निकला, यह acceleration निकला, हमको अभी tension निकालना है, अब हम free body diagram पर इस्तमाल करेंगे, जैसे, इतने को काट के निकाला, तो यहाँ पर देखिए, यह जो M1 है, इस पे tension लग रहा है, T1, यही तो force लग रहे है, और यह connected motion है, यानि जो acceleration पूरी system का है, साथ ही तो चल रहे हैं, तो इसका acceleration इधर A है, तो F is equal to M1 कह सकते हैं, tension तो force ही होता है न, तो T, T1, इन दोनों का जो net, F is equal to M1 कह दीजे, तो क्या value लिख सकते हो, T1 is, T1 force हो गया, और M1 into A, यह result हो गया, M1 कितना था, 5 kg, A कितना है, 5 बटे 3, तो आगया 25 upon 3, which is equal to 8.33 N, 8.33 N, यह tension T1 निकल आया, इसी तरह से कोई आप T2 पकड लीजे, तो जैसे मैं T2 पकड़ने में जाऊं, तो इसको पकड़ लेते हैं, दो-दो tension यह एके लिए में काम हो जाएगा, इतने को काट के निकाल लीजे, तो यहाँ पर 4 M3, FBD, यह भी FBD था, 4 M3, तो यहाँ M3 बनाओ ऐसे, force लगा रहे थे F इदर, और tension T2 लग रहा था इदर, और acceleration जो था वो था इदर, थोड़ा सा उपर कर लेते हैं, अब देखिए, बढ़ तो आगे रहा है, तो F-T2 दोनों forces ही हैं, F में से T2 गटाओ, और यह M3 इंटू A के बराबर हो गया, आगे बात समझते हैं, तो force कितना है, 50 Newton, माइनस T2, M3 कितना था, 15 kg, और acceleration है, 5 upon 3, 3, 5, 15 यानि 25, तो लगा और उपर कर लेता है, तो 50 माइनस T2, is equal to 25, यानि T2 की value कितनी हो गई, 25 Newton, यह answer हो गया, देखिए, बड़े प्यार से आप कर पाएंगे, कोई भी load नहीं है आपके उपर, तो इसको आप note down कर लिजे, screenshot ले लिजे, जो भी process यूज़ करना चाहते हैं, मैं तोड़ा इसको नीचे लाता हूँ, ऐसे रोकना ठीक रहेगा शायद, तो इसको आप screenshot ले ले, और फिर आगे की बात करेंगे, फिर मैं इसको तोड़ा उपर कर देता हूँ, नोट कर ले या screenshot ले ले, तो बच्चों भी हम लोग देखते हैं, friction और ये बड़ा interesting topic है, देखें कितने असानी से हम लोग समझ जाएंगे, बात को start करते हैं, तो friction whenever a body moves or tends to move, जब body चलती है किसी दिशा में, या चलने वाली होती है, तो the surface of another body, a force comes into play which acts parallel to the surface of contact, and opposes the relative motion, this opposition force is called friction, बलब जैसे कि ये body है, अगर ये body इधर चलने वाली है, या चलने वाली है, चलने वाली है, तो इसकी विपरीद दिशा में force of friction लग जाएगा, कहाँ पर, जहाँ पर दोनों body का surface है, उसके tangentially, ये body इस surface से touch में है, उसके tangentially इधर लग गया, अगर body का motion इधर है, तो frictional force इन दोनों के contact वाले में, opposite direction में इस तरीके से लग जाएगा, ध्यान दीजेगा, body चल रही है, या चलने वाली है, तेंट्स टू मूव, दोनों ही दिशा में friction लगते हैं, उनके नाम अलग-अलग होते हैं, अभी इभी देखेंगे, एक को static friction बोलेंगे, फिर एक word आजाएगा, जिससे हम limiting friction बोलेंगे, और तीसरा kinetic friction हो जाएगा, कब कब क्या क्या लगेगा, अभी आप बड़ी सरलता से सीख जाएगे, आईए चलते हैं कदम और आगे, static friction, दिखें, static friction क्या है, the force of friction which comes into play between two bodies, before one body actually starts moving over the other, is called static friction, मतलब एक body किसी surface में से table पर, या मेरे हाथ में पैन रखा हुआ है, अब मैं इसको force लगा रहा हूँ, तो बस ये चलने वाला है ना, तो इसके उपर ये, थोड़ा force लगाया है, चला नहीं है, तो मेरा जो थोड़ा सा force है, वो उसके बावजूद नहीं चला, यानि उस force को nullify करने के लिए, कोई opposite force लगा होगा ना मेरी force को, वो कौन सा force होता है, static friction, तो body उस समय चल नहीं रही होती है, चलने वाली स्थिती में हो रही होती है, actually नहीं चल रही होती है, बस चलने, मिलाब अभी है, तो मैंने थोड़ा force लगाया, नहीं चली, फिर थोड़ा लगाया, नहीं चली, फिर एक point ऐसे आया, कि बस इस से मैं अब जड़ा सा ज़्यादा लगाऊंगो, कि चल पड़ेगी, तो जो static friction की जो maximum value होती है, जिस पर बस चलने वाली होती है, उसको हम बोलते हैं, limiting fraction, limiting friction, वो भी समझेंगे, तो यहाँ पर static friction है, नॉर्मली इस किताब में, FS दिखाया है, sorry, FS दिखाया हुआ है, तो यह FS इस तरीके से यहाँ, तो यहाँ पर इस बुक में, यह FS दिखाया है, static friction को तो FS से लिखाया है, कि body पर force अगर इस तरफ लग रहा है, यानि इस तरफ मूव करने वाली है, तो friction अपोजिट और उस तरीके से यह friction लगेगा, अब यह क्या होता है, limiting friction क्या है, limiting friction वो friction है, जो static friction का maximum value है, जिसे कई किताबों में FL लिख देते हैं, कई किताबों में FS करके max लिख देते हैं, मतलब वो आपने धीरे से इसको दबाने, हिलाने की कोशिश की चलाने की नहीं हिला, फिर force और बढ़ाया, फिर नहीं हिला, यह static friction चल रहा है भी, फिर आपने और जोल लगाया, फिर भी नहीं हिला, फिर एक point ऐसा आया, कि अब मैं इससे ज़्यादा लगा दूँगा, तो इस चल पड़ेगी, वो point जिससे जो maximum static friction है, उससे ज़्यादा लगते ही चल पड़ेगी, उसे बोलते हैं, static friction का maximum point, और उसी को बोलते हैं, limiting fraction, आपने देखा कि शुरू में, by the way, अगर मैं एक newton का force लगा रहा था, example, तो नहीं चला था, दो newton का लगाया, तो भी नहीं चला, तो जो static friction होता है, उसके पास self-adjusting की property होती है, हमने एक newton का दख्का दिया, body नहीं चली, इसका मतलब है, मेरा एक newton के विपरीद दिशा में, कोई force लग रहा होगा, जिसने मेरे force को nullify किया, वो static friction था, फिर मैंने 2 newton लगाया, तो जो एक newton static friction था, वो अपने आप पढ़के 2 newton हो गया, तब ही तो cancel किया मेरे force को, तब भी body नहीं चली, फिर मैंने 3 newton का force लगाया, अब 3 newton को उसने रोक रखा, static friction भी 3 newton हो गया है, लेकिन उसके बाद वो उसकी maximum value है, यानि वो limiting friction पर, अगर 3 newton से ज़रा सा ज़्यादा लगा दूँगा, तो body चलने लगेगी, तो समझ में आया, आपको दो बाते हैं यहां से, कि जो static friction होता है, उसके अंदर self-adjusting की property होती है, 1-2 newton, 2-2 newton जैसे इस example में हुआ, और जो maximum value होती है, static friction की, जिसके बाद अगर force लगाया तो चल पड़ेगा, उसे बोलते हैं limiting fraction, जो static friction की maximum value है, और जो body चलने लगती है, तो उसे उस समय जो friction लगता होता है, kinetic friction, वो भी देखेंगे, तो यह limiting friction है, जो मैंने अभी आपको समझाया, maximum friction की value, अब kinetic friction, kinetic friction में body चल रही होती है, movement में होती है, उस समय यह kinetic friction लगता है, fk से show कर देते हैं, और kinetic friction हमेशा limiting friction से कम होता है, kinetic जो body move जब करती है, तो उस समय जो friction लगता है, opposite लगेगा motion के, लेकिन वो कम होता है static limiting friction से, तो यह आपने देखा कि अगर body में इधर आपने force लगा है, इधर body चलने लगी, तो fk लगेगा, लेकिन जो fk है, वो limiting friction से कम की value hold करेगा, इसी का एक graph बना हुआ है, जो आप समझ सकते हैं अर असानी से, यह देखिए static friction है, यहां से यहां तक static friction लगा, और यहां पर peak इसने achieve की, तो बोले limiting friction, आपने थोड़ा force ज़्यादा लगाया, वो भी बढ़ गया, और लगाया, और बढ़ गया, static friction self-adjust कर रहा है, और बढ़ाया, और बढ़ गया, ऐसे बढ़ाते बढ़ाते, जब यहां force पर पहुँचे, तो यह peak value pair है अपने, अब वो इसने ज़्यादा बढ़ नहीं सकता है, अब इसके बाद body चल पढ़ेगी, जैसे ही दोड़ा फोर्स लगाया, body चलने लगी, और चलने में जो friction लगता है अब, वो यहां पर लग रहा है kinetic friction, जिसकी value इस limiting friction से कम है, तो यह graph भी important है, इसको पकड़के रखिएगा, पूछ लिया जाता है आपको आना चाहिए, अब इनके laws होते हैं, अलग-अलग, तो laws of limiting friction, जो हमने static friction की maximum value देखी थी, उसका laws क्या है, क्या point ध्यान में रखेंगे आप, the limiting friction depends on the nature of the surface in contact, and their state of polish, यानि आगर आप polish कर देंगे, तो static friction, या limiting friction कम हो सकता है, चिकना हट आजाएगी उसके उपर, तेल लगा दिया है, यह सब बाते भी depend करती है, limiting friction फिर कम हो जाएगा उससे, the limiting friction acts tangentially, tangential to the surface in contact, and in a direction opposite to the direction of motion of the body, यह बात देखी ली थी, कि दोनो surface in contact है, तो उसके tangentially लगेगा, और जिस direction में motion होने वाला है, tends to move, उसकी विपरीद दिशा में लगेगा, the value of limiting friction is independent of the area of the surface in contact, so long as the normal reaction remains the same, यह ध्यान किएगा, कभी-कभी हमको ऐसा लगता है, कि अगर हम जादा चीजें contact में ले आएगे, तो friction बढ़ जाएगा, लेकिन उस friction का, area of contact in contact से, कोई फरक नहीं पढ़ता है, इसकी जेगा अगर मैं इसको ऐसे खड़ा कर दूँ, फिर भी अगर खड़ा हो जाए, तो भी जो force लगेगा चलाने के लिए, वो same ही लगेगा, तो इस समय इतना ही area contact में है, और इस समय लेटाने पर इतना area contact में है, तो area of contact matter नहीं करता, reaction matter करता है, कौन सा reaction वो अभी दिखाएंगे आपको, जो normal reaction होता body रखने के बाद, वो normal reaction अगर same है, तो आपका area of contact in limiting friction, वो importance नहीं रखता, तो कोई लिना देना इसका नहीं है, अब ये देखिए अगला चौथा point, coefficient of limiting friction, कि अगर friction लग रहा है limiting, तो कैसे किस सर्फेस का क्या नीचर है, उसको coefficient of limiting friction से बोलते हैं, और उसको हम लोग दिखाते हैं, μूS से, ये static friction है, बलब जो दिखा रहे हैं, μूS, the limiting friction, F max, F max, ये F L कह दो, is directly proportional to the normal reaction, यहाँ पर देखिए body ये रखी हुई है, weight लगा नीचे, और इसका reaction लगा इस पर, तो ये R जो है न, ये हमारे लिए important है, ये R अगर बढ़ जाता है, तो friction भी बढ़ जाता है, क्योंकि friction की जो value होती है, F, S यहाँ पर लिखूं अगर, तो वो value जो निकल के आएगी, proportional to R रहती है, जितना बढ़ाओगे, उतना friction बढ़ जाएगा, और इसी के बीच में, proportionality constant भी आ जाता है, जिसे हम mu S कहते हैं, इसी mu को कोलते हैं, बोलते क्या हैं, coefficient of static friction, ये this is mu S, तो mu S क्या हो गया, limiting friction upon normal reaction, ये हमारा होता है, coefficient of static friction, और it is defined as the ratio of limiting friction, and to the normal reaction, तो ये important है, इसको पकड़ के रखिएगा, क्योंकि ये बताता है, किसमें कितना friction बढ़ेगा, तो जादा friction लगेगा, कम होगा, तो कम friction लगेगा, अब ये limiting friction के laws थे, अब इसी तरीके से, जब body चल रही होती है, उस समय जो friction लगता, उसे बोलते हैं, kinetic friction, तो उसके law क्या है, उसमें क्या बाते हैं, में ध्यानक नहीं, तो laws of kinetic friction, the kinetic friction opposes the relative motion, and has a constant value, depending on the nature of the two surfaces in contact, इसकी constant value एक होती है, depending on the nature of the surfaces, एक बार body चलने लगी, तो जो लगेगा, the value of kinetic friction, FK is independent of the area of contact, so as long as the normal reaction remains the same, यहां भी भी बात है, कि area of contact से, इसका कोई लेना देना नहीं, नॉर्मल रिएक्षन से लेना देना है, बढ़ेगा normal reaction, तो बढ़ेगा kinetic friction मी, the kinetic friction does not depend on velocity, कितनी तेज कोई चीज चल रही है, इससे kinetic friction का कोई लेना देना नहीं है, प्रोवाइड़ दा विलास्टी इस आइधर, नाइधर तू लार्ज, तू स्मॉल, बहुत जादा विलास्टी ना हो, बहुत कम विलास्टी ना हो, तो इन नॉर्मल सेंस, विलास्टी का कोई फर्क, आपका kinetic friction पे नहीं पड़ेगा, अब यहाँ पर अगली बात देखते हैं, कि the value of kinetic friction Fk, is directly proportional to the reaction, normal reaction R between the two surfaces, यहाँ भी देखें, μ के जो coefficient of kinetic friction है, उसकी value Fk upon R आजाती है, तो यह Fk upon R हो गया, वहाँ limited friction upon R था, यही बात यहाँ पे लिख दी गई है, it is defined as the ratio of kinetic friction to the normal, reaction है, यह section नहीं है, this is reaction, अगली बात देखते हैं, angle of friction, angle of friction क्या होता, यह पुछा जाता है, आपको मालूम भी होना चाहिए, तो देखिए, the angle of friction may be defined as the, angle which the resultant of the limiting friction, and the normal reaction makes with the normal reaction, मतलब क्या है, देखिए मैं समझाता हूँ, कि आपका, कोई applied force इधर है, तो इस पे जो limiting friction act करेगा, वो limiting friction इसकी विप्रीद दिशा में act करेगा, जिसे आप Fs max बोलेंगे, यह limiting friction है, इस पे normal लग रहा है, normal reaction R इधर, अब इस F max का limiting friction का, और R का resultant निकाल लो, बच्छ दो forces लग रहे हैं, तो उसका कोई resultant निकलेगा, यह resultant निकालाया, यह resultant किसका किसका है, limiting friction और normal reaction का, यह resultant, normal reaction से जितना angle बनाता है, उसी को हम बोलते हैं, angle of friction, भास ध्यान से repeat करके सुनना है इसको, तो, जो resultant, normal से जो angle बनाता है, उसे ही बोलते हैं, angle of friction, यह ध्यान लखिए, यह resultant किसका है, limiting friction, और normal reaction का resultant है, खेर, तो यह mu s की value होती है, 10 theta के बराबर, जब निकालोगे, if theta is the angle of friction, theta हमारा अगर angle of friction है, तो जो mu की value है, वो आजाती है, mu s is equal to 10 theta, static friction is equal to the tangent of the angle of friction, tangent का मतलब 10 theta, angle of friction में, अब एक और word आता है, जिसे बोलते है, angle of repose, यह भी बहुत सरल चीज़े हैं, देखे, angle of repose का क्या मतलब है, किसी भी, यहाँ पर मैं देख रहा था, राइटिंग पैड हो, तो बहां लीजे, यह राइटिंग पैड हमारा है, यह pen है सबोस करिए, छोटा साथ pen है, तो इसको, अगर मैं यह inclination बढ़ाऊं अपने हाथ का, यह, तो यह अभी नहीं सरकना शुरू हुआ है pen, और बढ़ाया है नहीं, अब जैसे ही थोड़ा और बढ़ाऊंगा, यह सरके गाई है, तो वो angle, slope का, जब यह body start करती है, खिशकना, उस angle को आप बोलते हैं, angle of repose, यह 5 से दिखाया गया है, यह पहले flat थी, तो यह नहीं सरका, और उठाया, नहीं सरका, और उठाया, नहीं स्लिप हुआ, यह सरका, और एक ऐसा angle आया, कि बस्ट, अब इससे जरा सा उपर कर दोगे, तो यह body, slide करना शुरू कर दी, तो वो angle, जिस पे यह body, start कर दे, slide करना, उसे बोलते हैं, angle of repose, this is the 5, अब इस diagram में, यह body है, यह इसका mg नीचे लग रहा है, यह इसका reaction है, और इस mg के दो component ले लीजे, mg cos यह हो जाएगा, phi, यह कई जगा आप लगा चुके होंगे, यह angle phi है, तो यह angle भी आपका phi हो जाएगा, और यह mg, mg, sin phi इधर हो गया, यह situation बनती है, अब the angle of repose is equal to the angle of friction, angle of repose और angle of friction दोनों same आजाते हैं, उससे में क्या होगा, if phi is the angle of repose, then mu s is equal to 10 phi, और इसी तरिके से angle of repose is equal to angle of friction, तो theta is equal to phi निकलाता है, theta is equal to phi, तो यह बात ध्यान रखिएगा, कि repose का angle या angle of friction, दोनों क्या magnitude same होता है, अब types of kinetic friction, जो kinetic friction है, इसके types देख लेते हैं, जो body move कर रही है उस समय, तो एक होता sliding friction, slide करना जानते हैं, खिसकना, सरकना, तो जो body खिसक रही होती, slide कर रही होती, जैसे यह body ऐसे खिसक रही है, तो slide कर रही है, तो sliding friction कहला देगा, अगर body roll कर रही है, जैसे पहिया घूमता है, if the body is rolling, अगर roll कर रही है, तो उसे rolling friction बोलते हैं, जैसे पहिया चलता है, गूमता है, वैसे rolling, for the same magnitude of normal reaction, rolling friction is always much smaller than the sliding friction, यहीं rolling friction हमारा sliding friction से, same normal reaction के लिए, कम होता है, rolling friction कम होता, पहिया चलाना गूमाना, आसान है, सरकाने की जगा, यह, अब कुछ और बाते भी साथ में, rolling friction is directly proportional to the normal reaction, जो rolling friction है, वो normal reaction के, proportional होता है, जैसा बाकी लोग रहे, rolling friction is inversely proportional to the radius, of the rolling cylinder और wheel, जो rolling cylinder होता है, बलब यह जो roll कर रहे हैं, इसका radius अगर r है, यह मालीज़ ऐसे roll कर रहा है, तो यह जो friction होगा, rolling का, यह इस r के inversely proportional है, और इस पर जो normal reaction r लग रहा है, उसके यह directly proportional है, इन दोनों को mix करते हैं जब, तो f r is r upon capital और एक coefficient एक लगा देते हैं, proportionality constant, तो f r is mu r, r upon r, यह mu r क्या है, coefficient of rolling friction, तो इस बात को भी ध्यान अक्के, जो मैंने आपको समझाया है, यह for a same normal reaction, हमारा rolling friction, kinetic friction से भी कम हो गया, और जब भी kinetic बोला जाए, तो उसको normally हम sliding friction समझेंगे, जब तक rolling ना बोला जाए, तो rolling friction sliding से भी कम हुआ, और static से भी कम हुआ, तो इसलिए किसी भी body को roll कराना, roll ऐसे ही, पईया जैसे गुमाना, ज़्यादा आसान पड़ता है, खैर यह बात आप पकड़ पाए होंगे, चलते हैं, अगला है एक है numerical, उसको भी कर लेते हैं, जो बड़े आराम से हो जाएगा, तो यह रहाँ numerical, ए block of weight 20 newton is placed on a horizontal table, यह एक block है 20 newton का, and a tension T, यह tension T इधर लग रहा है, which can be increased to 8 newton before the block begins to slide, 8 newton जैसे ही करेंगे, यह block हिलना, motion में आ जाएगा, खिशकना शुरू हो जाएगा, 8 newton करने में, is applied at the block as shown in the figure, a force of 4 newton keeps the block moving at a constant speed, अब जब जब चलने लगेगा, तो 4 newton का force लगाओगे, तो constant speed maintain रहेगी, अच्छी बात, once it has been set in motion, find the coefficient of static and kinetic friction, ठीक है साब, लगाते हैं, अब यहाँ पर देखिए, यह जब यह रखा है, तो उसका weight mg नीचे काम कर रहा है, reaction उपर काम कर रहा है, और यह vertical motion कुछ हो नहीं रहा, तो r minus mg is equal to 0, vertical motion 0 है, इसका मतलब क्या हो गया, r is equal to mg, और mg कितना है, 20 newton, बढ़िया, अब दूसरा हमने यहाँ पर जो value लगाई है, जो force लगाया है, वो कहां तक force है, 8 newton का force जब तक लगाएंगे, तो वो बात पकड़ में आएगी, कि 8 newton, तक 8 newton लगाने पर चालू हो जाएगा, तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ, T minus, T मतलब जो force लगाया जा रहा है, और यह static friction इसकी विपरीद दिशा में लगेगा, यह से fs max कह सकते हो, या fl कह सकते हो, minus fs max, और तिल अभी तक यह नहीं चला है, आठ newton तक नहीं चला है, तो T की value कितनी हो गई, T is equal to fs max, और यह value कितनी है, tension 8 newton, तो fs की value 8 newton है, और fs हम जानते हैं, कितने के बरावर होता है, mu s into r, ठीक, तो mu s into r, तो यहाँ से हमें mu s निकालना है, static friction की value, fs max, upon r, और fs है 8 newton, और जो reaction था, वो 20 newton के बरावर है, तो यह value आगई 0.40, यह आगया है, static friction का result, अभी kinetic friction निकालना है, यह पहला part कह सकते हैं इसको, और second के लिए इधर पकड़ लीजे, अब kinetic friction के लिए देखिए, r तो वही रहा, same, कोई भी movement, vertical नहीं है, तो r is equal to mg, is equal to 20 newton, यहाँ तक तो कोई परशानी नहीं है, दूसरा, अगर मैं t-fk लिख दूँ, तो यह value कितनी है, constant speed से चल रहा है, तो acceleration 0 है, इसका मतलब m a, a 0 हो गया, तो यह 0 के बराबर है, समझ पा रहे हैं नहीं, यह बराबर किस के होता, m a, और यहाँ पर m into 0 है, तो यह 0 के बराबर हो गया, तो t is equal to fk, color बदल लेते हैं, तो t is equal to fk निकलाया, अब fk की जो value होती है, वो होती है, mu k into r, मतलब mu k निकालना होगा, तो t upon r, और t कितना था, ती इस समय जो था, उस समय टेंशन की value थी, 4 newton, 4 newton दे रखा, यह देखिए, चार newton, यह 4 newton लगाने पर constant velocity पकड़ रहा है, तो यहाँ पर हमने value रख दी, 4 newton और reaction तो था 20 ही, 0.20 अंसर आगया, ध्यान रखिएगा, यह पहले वाले का tension अलग था, आठ दूसरे वाले का 4, इस बात को ध्यान रखिएगा, तो मैं इसको थोड़ा सा ऊपर से नीचे कर देता हूँ, जिससे आप इसको note कर सकें, तो अभी यहाँ पर ले लिजे, इसको आप, इसको आप कॉपी कर ले या स्क्रीन शॉट ले ले जो भी आपको ठीक लगता है, और इसको मैं थोड़ा उपर कर देता हूँ, यह पूरी बात कम्प्लीट हो जाती ही, मैं आप जाता हूँ, आगे की चर्चा जारी रखते हैं, अब यहाँ पर देखिए, वर्ग डन अगेंस्ट फ्रिक्शन, वर्ग डन अगेंस्ट फ्रिक्शन कतना होगा, इसको भी याद कर लीजिए, टो वर्ग डन in sliding a body, और a horizontal surface, एक horizontal surface पे body को जब slide करते हैं, तो वर्ग डन क्या होगा, अगेंस्ट फ्रिक्शन, तो W is equal to force of friction Fk into S, Fk की value होती है, mu k into normal reaction which is mg क्योंकि यहाँ पर r बराबर mg है कोई vertical moment हो नहीं रहा normal reaction तो यह work done निकलाया जब किसी body को आप slide कर रहे होंगे horizontal surface पर अब यह क्या है कि work done in moving body up in inclined surface inclined surface इस body को उपर ले जा रहे हैं आप force यह p क्या है force लगा रहे हैं तो जब इसको ऊपर ले जाएंगे तो हमारा force की value क्या आएगी वो यह लिखी हुई है mg sin theta प्लस mu cos theta और work done क्या आएगा f into displacement यह पूरी value into s तो यह जब आप उसको एक inclined plane है उस पर ऊपर चड़ाते हैं तो work done against friction क्या मिलता है यह value है जब आप इसको देखिए उपर ले जाएं खीचेंगे न तो friction force का direction opposite यह एफ के इदर लगता है फिर वो free value diagram बगएरा बना के solve करके यह result लाया जा सकता है ठीक अब दूसरी condition है जब आप जब वो body नीचे जा रही हो तो work done कितना आएगा work done in moving a body down and inclined plane तो जब किसी body पर इदर force लगाओगे नीचे ला रहे हो तो friction force उल्टा लगेगा यानि F के इदर लगेगा फिर इसके component वगएरा को solve करोगी जब आप तो work done निकलेगा mg bracket में mu के cos theta minus sin theta into displacement S इस तरीके से निकलाएगा आगे देखते हैं देखिए acceleration of a body sliding down and inclined plane अगर कोई body slide down कर रही है plane में नीचे की तरफ तो friction force kinetic उपर लग गया उस से में हमारी जो value निकलती है वो निकलती है force निकलेगा mg sin theta minus F के और acceleration निकलेगा g sin theta minus mu के cos theta और reaction तो mg cos theta को इसने balance कर दिया इस R ने इसको balance कर दिया है ये इसलिए कि आप formulae याद कर सकते हैं और थोड़ा ध्यान देंगे तो इसके derivation को भी सीख सकते हैं लेकिन one shot में इतनी बास सीख रहे हैं तो more than enough है आगे चलते हैं अब इस सवाल को थोड़ा में करके दिखाऊंगा तो थोड़ा तुम्हें और बहतर idea मिल जाएगा a mass of 200 kg is resting on a rough inclined plane of 30 degree तो एक यहाँ पर आप बना लिजे inclination theta ले लेते हैं जो कि 30 degree के बराबर आएगा एक block है जो यहाँ पर rest कर रहा है if the coefficient of friction is 1 upon root 3 find the least अब यहाँ पर interesting what दिखीगा लिखा है find the least and the greatest force इसके basically दो diagram बन जाएंगे पहला वाला जो मैं बता रहा हूँ वो क्या है least force के लिए है तो यहाँ पकड़ते हैं और यहाँ पर इसका जो weight है वो काम करेगा mg इदर नीचे और इसके perpendicular लेते हैं थीटा है तो यह थीटा हो जाता है which is m cos theta और इसका दूसरा component mg sin theta और इस direction में लगेगा normal reaction plane के parallel अब आप मालीजे यह रुका हुआ यहाँ पर F1 force लगा रहे हैं इदर F1 force जिससे की यह body find the least and greatest forces acting parallel to the plane to keep the mass in equilibrium इस mass को equilibrium में रखने के लिए अगर इसको हम ना लगाएं तो यह क्या करेगा इदर सरकेगा तो हमने एक force लगाया है इदर F1 इसको balance करने के लिए parallel to the slope अब इस समय जो kinetic friction है वो किदर लगेगा उसका भी direction देखें इदर ही जा रहा है क्योंकि वरना यह slide इदर करना चाह रहा है न यह slide इदर करना चाह रहा है तो friction इदर लगा हमने रोक लिया F1 लगा के कि रूक जाए तो यह अभी देखिएगा यह minimum force निकल के आएगा अब इस figure यह figure को पहला case समझ लेते हैं तो F is equal to mu लिखेंगे mu r का मतलब mg cos theta mu हो गया 1 upon root 3 m है 200 kg 9.8 into cos 30 degree इसको जब हम solve करेंगे तो value मिलेगी 980 Newton के आज पास तो यह रहा 980 Newton F की value और component of the weight acting down the inclined plane क्या है वो है component of the weight acting down acting down the inclined plane mg sin theta तो यह value हो गई mg sin theta मतलब 200 into 9.8 into sin 30 degree आधा होता है sin 30 यह value हो आजागी again 980 Newton यह पहला calculation हुआ अब least force required to prevent the mass यह जो situation थी जब F हमारा उपर लग रहा होगा तो least force यह case 1 है least force required वो value कितनी हो जाएगी F यह F1 or is equal to mg sin theta minus F mg sin theta नीचे लग रहा है इसको balance किसने किया है इदर F1 plus small f ऐसे भी लिख सकते हो मतलब समझाने के लिए मैं अगर लिखना चाहूँ तो यह दुनो balance है तो इसे लिख सकते हो F1 plus F is equal to mg sin theta और F1 की value निकालोगे तो लिखोगे mg sin theta minus F दोनो value 980 newton आई है इसलिए जो F का requirement है वो 0 है तो least force कितना है इसका शून है कुछ भी नहीं लगाओगे इससे में तो balance हो जाएगा अब maximum force कितना लगाए जाए parallel to the slope है वो कौन सी direction होगी तो हम लोग maximum force लगाएंगे इस direction में F2 तो ऐसे ही लगेगा maximum लेकिन force जो frictional force क्या होगा वो नीचे की तरफ होगा ये तो minimum हो गया F1 अब दूसरा आपने F2 फिर उपर लगाया लेकिन F2 लगाया तो ये किधर move करने की कोशिस कर रहा है आगे क्योंकि ये जादा force है उस समय कितना reaction लग रहा है नीचे क्योंकर वो maximum हो जाएगा यानि ध्यान से दिखिएगा diagram तो ऐसे ही आपने बना दिया और जो force है F2 वो maximum लगाया आपने जब maximum लगाएंगे तो चलने की कोशिस करेगा उस समय जो friction force होगा वो आ जाएगा पीछे इस तरफ ये theta है again mg नीचे और ये रहा mg cos theta इदर रहा mg sin theta और ये रहा normal reaction r बागी सारी values तो बराबर ही है जो आप देख पा रहे है number two case की बात करें जो ये है case तो ये क्या है greatest force required force required उस समय greatest क्या है जो आपने पूरा force लगाया है अब इस से ज़़ादा लगाओगे तो इदर ही चलने लगे इसलिए friction इदर उल्टा लगाया है वहाँ पे minimum force था तो minimum force अगर उससे कम लगाते है तो नीचे सरकने लगता है इसलिए friction उपर था ठीक अब यहाँ पे value क्या लिखोगे आप लिखेंगे F2 is equal to mg sin theta plus F अब यह हो गया 980 यह भी 980 और मिलके हो गया 260 newton यह answer हो गया this is the greatest force और पहले वाला least force था friction क्या direction बदला है least में क्या था देखिए आपको समझाया है बोला ध्यान दीजेगा यहाँ पर कम सिफ कम force यह हटा लोगे तो किदर इदर भागेगी इसलिए F और उपर जो आपने यह greatest force लगाया है यह अब इससे ज़्यादा लगा दोगे तो उपर चली जाएगी तो इसका मतलब इदर friction नोट कर लो इसको फिर अगली बात करते हैं आगे की मेरे काल से यह यहां तक इसे आप नोट कर लीजे फिर आगे की बात करेंगे मेरे काल से नोट कर लिया होगा इसको तोड़ा उपर करता हूं इस स्क्रीनशोट यह पॉस कर करके नोट करने का जो भी आपको थीक लग रहा हो वह कर सकते हैं अब फ्रिक्षयन के बारे में और जानकारी लेते हैं तो आप देख रहे हैं कि फ्रिक्षयन एक निसेसरी इवेल मतलब friction के कई फाइदे भी हैं और घाटे भी हैं तो हमें इसे रखना भी पड़ता है ना उगल सकते ना निगल सकते दोनों बाते तो it is due to friction between the ground and the feet that we are able to walk friction ना हो तो हम जमीन पर चल नहीं पाएंगे the brakes of a vehicle cannot work without friction जो brakes वेकल में लगता है बिना friction के वो brake नहीं लग सकता various parts of a machine are able to rotate because of friction between belt and pulley belt और pulley में friction होता है इसलिए बहुत सारे parts move करते हैं various machine के the tires of vehicles are made rough to increase friction गाड़ियों के जो tire बनाते हैं उसके नीचे grooves काड़ देते हैं जिससे friction जादा पैदा हो otherwise वो ठीक से move नहीं कर पाए कि slip कर जाएगी गाड़ी skid कर जाएगी nails and screws joint various parts due to friction nails और जो screw होते हैं वो friction की वज़े से ही गुसके टिके रहते हैं लखड़ी वेगरा में in the absence of friction it will not be possible to write on a paper with a pen or pencil pen pencil से जो हम लोग लिखते हैं वो friction की वज़े से ही लिख पाते हैं और friction नहीं होगा तो हम लिखी नहीं पाएंगे फिजल जाएगा पैना मारा अगला कुछ इसके disadvantages क्या हैं friction के wear and tear of the machine is due to friction friction की वज़े से machine में wear और tear होता खराब हो जाती ही तूटपूट होती है a large amount of power is wasted in overcoming friction and the efficiency of the machine decreased अब friction हो रहा है तो उसमें power और energy waste जाएगी उससे आप बच नहीं पाएंगे excessive friction between rotating parts of a machine produces enough heat and causes damage to the machinery friction की वज़े से काफी heat पैदा होती है और वो machine को खराब कर सकती है तो यह disadvantages है जहाँ advantages है उसके साथ disadvantages भी बहुत हैं अब अब आप friction को reduce कैसे कर सकते हैं friction हमें चाहिए भी और कभी हमें reduce भी करना पड़ता है तो reduce करने के तरीके क्या है by polishing हम उसको polish कर देते हैं तो by making the surface in contact highly polished and smooth the bumps and depression मलब जो उचाई और निचाई रहती है गड़े और उचाई वो दोनों flat हो जाते हैं क्योंकि polish कर दिया होता है उस वज़े से friction काफी घड जाता है lubrication a lubrication is a substance solid liquid gas कुछ भी हो सकता है यह which forms a thin layer between two surfaces in contact tail wheel डाल देते हैं आपने grease देखी होगी cycle में लगाते हैं जिससे lubrication हो जाता है और chain when break break अराब से चलती तेल डाल देते हैं तो वो भी असानी से काम करने लगता है lubrication से तो काफी कम हो जाता है streamlining तो friction due to air is considerably reduced by streamlining the shape of the body कारवार ऐसे shape की बनाई जाती है plane भी ऐसे shape की बनते हैं कि air से जो friction हो रहा है वो कम से कम रहे streamline रहे हो इस तरीके से उसके shape दिया जाता है तो यह methods है कुछ friction को reduce करने के लिए आगे एक और method देखते हैं by using ball bearings आपने देखा होगा इस तरह की ball bearings cycle वगेरा में लगी होती है cycle भी लिए किसी वी auto mobile में लगी मिलेगी उसमें क्या करते हैं यह देखे दो cylinder होते हैं एक बाहर वाला cylinder और यह एक अंदर वाला cylinder और इसकी बीड़ में छर्रे पड़े होते हैं यह steel balls जिसे आप छोटा छर्रा बड़ा छर्रा दोनों कह सकते हैं छर्रे समस्ते हैं इंदी में वनना steel balls समल लीजें अब यह इससे आप एक्सल जोड़ दिया जाता है जो इंजन से निकलते हैं रोड जो घूमती पईये में लगी होती है वो इससे जोड़ देते हैं और जब यह move करती हैं माल लीजे clockwise तो यह छर्रे move करते हैं उल्टी दिशा में उसके एंटी clockwise और बाहर का एरिया दिखिए इस बाहर का जो cylinder है वो असानी से इस तरह move कर जाता है अब क्योंकि यह steel ball है तो इसमें लगता है rolling friction और rolling friction इसमें क्योंकि rolling friction की value सारे kinetic friction या static friction में सबसे कम होती है इसलिए यह ball bearing का use किया जाता है और काफी टिकाओ होती है क्योंकि steel की छर्रे पड़े होती है steel balls पड़ी होती है जल्दी खराब नहीं होती कुछ समय बाद कट जाती हो अलग बात है लेकिन अदिकतर खराब नहीं होती जल्दी by using anti-friction alloys कई ऐसे alloys देखे गए हैं कि उस पे जब आप steel slide करती है तो friction कम होता है बशर्ते की steel जो है steel के उपर steel चलाई जाए तो ऐसे alloys उस कर देते हैं कि उसके उपर अगर हम steel चला रहे हैं तो वो friction का level काफी कम रहे by using air cushioning friction can be considerably reduced by maintaining a thin cushion of compressed air और दो layer के बीच में compressed air आ जाएं उससे भी friction काफी कम हो जाता है आगे देखते हैं method of increasing friction कहीं कहीं हमको friction को increase करना पड़ता है तो वो increase कैसे करेंगे trading of tires is done to increase friction between the road and the tires अब trading में वही जो उसके आप देखेंगे tire ना चिकना नहीं होता नीचे से उसमें curves बने होते हैं कट बने होते हैं इसलिए कि वो friction ज्यादा पैदा हो और चपक के चले सड़क से फिस लेना तो और material भी दूसरा यूज़ करते हैं इसमें natural rubber in the manufacture of tires because of its larger coefficient of friction जिससे friction ज्यादा हो उसमें sand is thrown on tracks covered with snow कहीं बरफवारी हो जाती है तो उसमें हम दोग मिट्टी डाल देते हैं जिससे की चलने पर automobile square car है motorcycle है फिसलन कम हो friction उससे कम हो जाता है on a rainy day we throw some sand on the slippery ground कभी पर अगर फिसलन वाली ground होती है तो वहाँ पर मिट्टी डाल देते हैं rainy day जिससे हम असानी से निकल सके हैं जिससे friction कम हो वना कीचर रहेगा तो तुरन फिसल जाएंगे बलो कभी ने कभी हो सकता आप फिसल के गिरे भी हूँ कोई खास नहीं कोई भी गिर सकता हम भी गिरे हैं अब dynamics of uniform circular motion की बात करते हैं यानी friction की बात पूरी complete हो जाती है अब अगला topic यानी last topic शुरू होता है जो है uniform circular motion तो uniform circular motion में concept of centripetal force पहले आता है तो पहले uniform circular motion आपको याद दिला देते हैं कि constant speed से circular motion अगर हो है तो उसे बोलते है uniform circular motion और centripetal force किसी भी circular motion में uniform circular motion में जो force required है वो है centripetal force बिना उसके uniform circular motion possible नहीं है तो centripetal force is the force required to move a body uniformly in a circle और ये force लगता कि दर है the force acts along the radius and towards the center of the circle यानि ये जो center है हमेशा force कैसे लगेगा along the radius towards the center of the circle ये force का direction होगा इसे बोलेंगे centripetal force कहीं भी body चली यहाँ पहुँच जाएगी तो भी radius की तरफ radius के along और center की तरफ ये force लगता रहेगा इसे बोलते है centripetal force अब इसकी value कितनी होती centripetal force की तो आपने पढ़ रखा होगा mv square by r uniform circular motion की बात कर रहे हैं तो mv square by r जिसे आप v is equal to r omega जो लिखते हैं ये भी relation तभी valid होता है जब uniform circular motion की कहानी हो अगर uniform circular motion नहीं होगा तो ये रिष्टा क्या कहलाएगा महलूम नहीं मतलब संभाव नहीं होगा तो mr omega square इसको भी याद करके रखें और omega को 2 pi by t लिखते हैं तो mr 2 pi by t का whole square ये बात पकड़ सकते हैं अब कुछ centripetal force के कुछ examples की चर्चा कर लेते हैं examples of centripetal force for a stone rotated in a circle कोई एक धागे से रसी से आप stone को पकड़ लीजे और घुमाने लगिए circular motion में तो अगर वो रसी तूट जाए तो वो क्या करता है stone ऐसे मालीजे घुमा रहे हैं और यहाँ पर ये stone है और रसी तूट गई तो इसी direction में tangentially निकल जा जाता है stone तो यह क्या दिखाता है कि centripetal force ने उसको रोक रखा था वरना तो यह देखिए रोक के रखा था वरना यह सीधे निकल जाता तो आये घुमा यहां से यहां आएगा तभी जब कोई force इस जगह से यहां घुमा के मजबूर करे इसको आने के लिए वरना इस यह कैस प्लानेट कुल मिला कि यह कि कहीं भी circular motion uniform circular motion हो रहा है तो centripetal force चाहिए बिना उसके यह motion संभाव नहीं है for a car taking a circular turn, car जो होती ही जब वो circular turn लेती हैं तो वहां पे भी उनको centripetal force से यह होता है और इसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे भी banking of road और circular turn वाली बात for an electron revolving around the nucleus वहां जो centripetal force मिलता है electron को nucleus के बाजू घुमने के लिए वो कहां से मिलता है electrostatic attraction से, plus और minus के बीच के attraction से centripetal force मिलता है जिसकी विज़े से वो गोल गोल चक्कल लगा पाता है, uniform circular motion कर पाता है अब एक force और ध्यान नकी जिसे बोलते है centrifugal force तो जैसे action reaction लगता है तो आप यह समझ सकते हैं कि centrifugal force और centrifugal force action reaction pair है centripetal force लगता किस तरफ है, along the radius towards the center और centrifugal उसकी भी प्रीध दिशा में along the radius outward to the center, away from center ठीक है, तो यह centrifugal force है तो body की natural tendency क्या होती है state line में move करना, किसी body को छोड़ देंगे सीधे line में चलेगी when we apply centripetal force on body, it is forced to move in a circular motion while moving actually along the circle, the body has a constant tendency to regain its natural state line path this tendency gives rise to a force called centrifugal force बात समझ में आरी, जो मैंने भी दिखाया था आपको कि यहाँ पर अगर कोई body है, तो यह body यहाँ के बाद ना सीधे जाना चाहती है अब यहाँ तो centripetal force था, इसने रोग के रखा अब यह अगर motion यह body यहाँ के जगा अगर यहाँ पहुंच नहीं है तो इतना distance कोन खिसकाया है, centripetal force नहीं बाद के रखा है और हमेशा body कोशिस करती कि सीधे निकल जाए यही जन्म देता है centripetal force को, जैसे ही में रस्ती को कट करेंगे centrifugal force यानि समल लीजे, वो उसको सीधे tangentially बाहर निकाल देगा centrifugal force क्या, it is a force that arises when a body is moving actually along a circular path यह कब लगता है, जब body circular path पे move कर रही होती है by virtue of its tendency of the body to regain its natural state line path ऐसा क्यों करती है, को कि वो यह चाहती है कि वो state line के path को follow करे तो उसकी यह tendency होती है, तो आप जैसे ही उसको मौका मिलेगा वो सीधे निकलने की कोशिस करेगी, यही centrifugal force को जन्म देता है तो centrifugal force अभी अगली slide में मेरे काल से होगा action reaction pair की तरफ treat करना है, रसी यहां से कटी नहीं कि यह सीधे निकला नहीं क्यों क्यों क्योंकि centrifugal force एक बाहर की तरफ लग रहा है centrifugal force को और समझाने के लिए दिखिए centrifugal force can be regarded as the reaction of centrifugal force इसको कैसे हम समझ सकते हैं कि यह reaction है centipetal force का centipetal force action है तो उसका reaction centrifugal force है ऐसा समझ लेना चाहिए as forces of action reaction are always equal and opposite therefore magnitude of centrifugal force भी mv square by r ही रहेगा तो जो centipetal force का value था वही हमारा centrifugal force का भी value रहता है बस इसका direction किदर होगा opposite to the centipetal force however direction of centrifugal force is opposite to the direction of centrifugal force that is centrifugal force acts along the radius and away from the center of circle यानि अगर यह circular motion है तो centipetal force इधर लग रहा है और centrifugal force इधर लग रहा है यह action reaction pair के रूप में शामिल हो जाते हैं यह समझना जरूरी है जिससे थोड़ा मज़ा आए पढ़ाई के दोरान आपको इसी में देखे इस बात को और समझाने के कोशिस की गई है कि note that centipetal and centrifugal forces being the forces of action and reaction act always on different bodies तो यह दोनों अलग अलग बाड़ी पे काम करते हैं इस बात को समझाने के लिए देखीए यह बंदा है जिसने हाथ में एक रसी पकड़ रखी है इस टोन को गुमाया जा रहा है यह गुमडे का प्रकरिया अब दिखिए action reaction किदर लग रहा है वो भी मैंने लिखा जिससे आपको असानी हो समझने में when a piece of stone tied to the end of the string is rotated in a circle centipetal force F is applied on the stone by the hand centipetal force कहां से मिलेगा इसको मिलेगा जो हम अपने हाथ से पत्थर को खैचने में लगाएंगे हम ऐसे गुमा रहें उसको centipetal force कौन दे रहा है हमारा हाथ पकड़ रखाना हम force लगा रहें कि तुम भागो नहीं भाईया तुम हमारे पास लो ठीक वो force centrifugal force है in term the hand is pulled outward by centrifugal force F2 यह F1 समझ लीजे F2 तो यह जो F1 force है वो centrifugal force है और in turn क्या होता है कि जो action हम लगा रहें खेचने का stone पर stone हमारे हाथ पे लगाता है force centrifugal force हम लगा रहे थे क्या पत्थर पर centipetal force जिससे वो circular motion करे अब पत्थर हमारे हाथ पे लगा रहा है तो क्या लगा रहा है centrifugal force क्योंकि action reaction pair में हमेशा आपने सीखा है कि यह दोनों equal and opposite होते हैं लेकिन इनका direction यह अलग-अलग body पे लगते हैं direction तो अलगी है opposite है लगते है अलग-अलग body पर हैं तो centipetal force लगा stone के उपर और centrifugal force लगा हमारे हाथ के उपर जैसा आप देख रहे हैं stone के उपर लगा तो गूम रहा है यह दर जा रहा है इसलिए यह cancel out नहीं होते अलग-अलग body पे लगने की वज़े से तो due to tendency of the stone to regain its natural state line path यह क्यों लगता है centrifugal क्योंकि पत्थर सीधी रेखा में चलना चाहता है इसलिए ऐसी कहानी होती है और यह आपको pictorial way में शो करने की कोशिज की गई है तो एक मेरे काल से इसके बाद एक numerical है उसको भी solve करके दिखाता हूँ आपको तो लिखा है a string breaks under a load of 4.8 kg a mass of 0.5 kg is attached to one end of the string 2 meter long and is rotated in a horizontal circle तो यह horizontal circle में है मुलब ऐसे गुमा रहे हैं समझी हाद में पकड़ लिया ऐसे गुमा रहे है ऐसे circle चल रहा है तो ऐसे circle के मैं आपको दिखा ऐसे रहा हूँ एक plane में और रस्ती कितनी लंबी थी टू मीटर लॉंग और जो पत्थर अटेच किया है जीरो उसका मास है 0.5 kg अब ब्रेक करेगी कहां तक 4.8 kg तक जेल सकता है तो मीटर लॉंग रोटेटेट इन होरिजन्टल सर्किल कैल्कुलेट दा ग्रेटेस्ट नंबर आफ रिवोलूशन्स दाट दा मास कें मेक विधाउट ब्रेकिंग दा स्ट्रिंग अब जैसे नंबर आफ रिवोलूशन्स आ यहादा होता जाएगा और संटिफ्यूगल भी लगेगा तो 4.8 kg तक जेल पावे उससे उपर ही वो टूट जाएगी तो इसको हम लोग करते क्या है एफ लिखा यह केजी में वेट दिया है तो इसका न्यूटन में लेंगे तो 4.8 kg वेट है यह केजी वेट है तो यहाँ प अमेगा स्क्वेर इसको मैं लिख देता हूँ एम आर ओमेगा को लिख देता हूँ टूपाई न्यू फ्रिक्वेंसी न्यू का स्क्वेर तो वैलू हो गई 4 पाई स्क्वेर एम आर न्यू स्क्वेर अब न्यू ही निकाल ली है तो मैं न्यू स्क्वेर इधर लिखता हूँ f upon 4 pi square m r तो force है 4.8 into 9.8 4 into pi square के value 9.87 mass है 0.5 kg और r है radius 2 meter इसको जब आप solve करोगे तो यह आएगा 1.215 यह new square है तो new की value कितनी हो गई under root 1.215 मतलब 1.102 revolutions per second अब पर minute यह बड़ा छोटा आरा अगर मैं पर minute निकालू तो 60 से multiply कर दूँ यह तो 1 second में revolutions है और पर minute निकालना चाहोगे तो 1.102 into 60 which is equal to 66.13 revolutions per minute rpm तो 1 minute के इंदर 66.13 revolutions तक आप करा सकते हैं उससे ज़्यादा चकर गुमाया एक minute में तो तूट के निकल जाएगा यह जितना ज़्यादा चकर मारे उतना force लगता बढ़ता चला जाएगा क्योंकि centipetal force की value m r omega square होती है जैसा हम लोंने सीखा है और वो tension in the string पैदा करता चला जाएगा क्योंकि लगेगा centipetal तो रसी के द्वारा ही ना रसी के long ही लगेगा तो इसको आप note कर लीजे फिर आगे की चर्चा करते हैं जो banking of road और यह जो रहता ना circular motion में की गाड़िया कैसे मुड़ती ही वो चर्चा करेंगे इसके बाद तो इसको आप note कर लें मेरे खाल से एक दो second का pause काफी है आप note कर पाए होंगे थोड़ा उपर कर देता हूँ इसको यह आप note कर पाए होंगे तो अगला topic लिखते है car on a circular level road car को जब आप circular motion में turn करते हैं तो वो turning में जो friction टायर का होता है उससे इसको centipetal force offer होता है कैसे offer होता है यह थोड़ी सी चर्चा करेंगे हैं लोग तो यहाँ पर देख रहे हैं कि जैसे यह car circular road पर चल रही है न तो यह दो ऐसे ही चार टायर होंगे समझेए तो यहाँ पर friction ले लेते हैं F1 अंदर की तरफ F2 इधर अंदर की तरफ यही इसको क्या देंगे centipetal force इसका reaction ले लेते हैं R1 इसका reaction ले लेते हैं R2 इसी तरह आप चारो पईये का भी कर सकते हैं दो पईये दिख रहे हैं दो पईये का ही लेके कर रहे हैं आराम से निकल आएगा और जो जिस radius पर यह turn कर रही है उसका radius है R यह देखे बना हुआ है this is R इसका weight सबकुछ पुरे गाड़ी का वो mg है इसका normal reaction कि दल लगेगा उपर की तरफ जो की R1 प्लस इस पर R1 लग रहा है इस पर R2 तो दोनों जोड़के R1 प्लस R2 चारों पहिऊ की बात करेंगे तो R1 प्लस R2 प्लस R3 प्लस R4 दो से जो काम हो रहा चार से भी वही काम होगा इसलिए दो के लेके समझा रहे हैं मन में ऐसी भाव ना आ जाए कि नहीं गाड़ी की चार पर यह होते हैं तो चारों में भी यही लगा देंगे तो भी ऐसे ही निकलेगा सब कुछ चीज फरक नहीं आएगी अब यहांपर देखे टोटल फोर्स आउ फ्रेट्शन कितना है एसफ़ण प्लस फटू म्यू आरवन प्लस आर टू क्योंकि म्यू आरवन एक का होता है एफ़ण का म्यू आरवन और उसका म्यू आरवन प्लस आर टू तक यह वैलू हो गए उसके लिए क्या होना है the maximum force of friction must be equal to or greater to than the centipeter force यानि इसको जो घूमने के लिए जो centipeter force चाहिए वो friction force offer कर सके अगर friction force कम पढ़ गया तो ये body circular motion नहीं करेगी सीधे निकल जाएगी तो हमारी friction force की जो value है वो कम से कम इसके बराबर और जादा से जादा कुछ भी हो सकती है जब requirement पढ़े तो mu into mg जो की friction force था mu into r जो लिखते हैं mu into mg ये value greater or equal to mv square by r के बराबर होनी चाहिए तभी वो centipeter force अंपो मिल जाएगा जादा के जरुद जादा मिल जाएगा अगर ये mu mg बढ़ी है तो यहाँ से देखिए mm गया cancel out तो v square g नीचे ले लो तो mu की value हो गई greater or equal to v square upon r g तो ये relation मिल गया v square is less than equal to mu r g और यहाँ पर जो maximum velocity आगई आपकी वो कितनी आगई जो mu r g के बराबर हो तो under root mu r g ये coefficient of friction है mu r है radius g है gravitational acceleration due to gravity तो यहाँ पर मुलने के लिए आप इतनी velocity रख सकते हैं कई बार अपने देखा होगा मुल पर लिखा रहता है कि maximum speed 20 meter per second 25 km per second ऐसे करके बड़े बड़े मुल पर तो वहाँ पर गर उससे जादा speed कर देंगे तो मुलने के जिएका घुष जाएंगे किसी के घर में कहीं होन निकल जाएंगे मुल नहीं पाएंगे क्योंकि वो centipetal force वो tire आपको offer नहीं करेंगे आप ज़्यादा तेजी में है तो दिक्कत हो जाएगी बास समझ में आईए न अब क्या होता है कि यह जो हमारे परिशानी इसमें क्या है कि जो friction हम लेके बैठे हैं surface और tire की बीच में अब जैसे जैसे मौसम बदलता है अवस्था road की बदलती है तो friction में हो जाता है change अब friction में change होगा तो यह वहाँ पर turning की speed जो 20 लिखके बैठे हैं हो सकता और कम हो जाए 15 हो जाए लोगों ध्यान ने दिया थोड़ा तेजिम किया तो फिल लड़ गए जाके घुजगए कही तो यह logically ठीक है लेकिन practically इसमें दिक्कत होने लगती है तो कि हमेशा रोड़ें वैसी नहीं रहती ही हमेशा टायर वैसे नहीं रहते और चलाने वाले हिंदुस्तान के लोग तो काबले तारीफ आप जानते ही है तो इसके लिए क्या करते हैं ना banking of road कर देते है जो हमें ज़्यादा बहतर सेंटीपीटर फोर्स आफर करने की ताकत रखता है banking of road क्या है तो banking of road मैं समझाता हूँ क्या है तो banking of road पहले क्या है कर्व रोड कि मा लीजे road ऐसी है यह है इस तरीके से जा रही है ऐसे चल रही है ऐसे यह उसका अंदर का किनारा है वो बाहर के यह parallel यह चोड़ाई है road की ऐसे नहीं road है आपकी तरफ road है यह चोड़ाई है road की इस चोड़ाई में हम उसके बाहरी हिस्से को उठा देते हैं ऐसे हलका सा कितना उठाते थीटा दिख जाएगा और अंदर वाले को वहीं रखते हैं तो जब हम उठा देते ना ऐसी तिर्षी हो जाती है road हलकी सी ना और ऐसे कोई गाड़ी निकलेगी तो इस उठाने की वज़े से हमको बहतर सेंट्रीपीटर फोर्स मिल जाता है इस पेस हमारा जादा हो जाता है यहां तक कि फ्रिक्शन जीरो भी हो तो भी due to banking of road गाड़ी घूम सकती है बात समझ में आया है ना तो banking of road क्या है कि सड़क अगर ऐसी है यह सड़क जारी इसी दे तो बाहर के हिस्से को उठा देना है अंदर वाले हिस्से को ऐसे रखना है तो थोड़ी ऐसी सड़क दिखेगी जादा नहीं उठाते हैं ऐसी थोड़ी उठाते हैं जिससे की मुड़ने में असानी हो इसी को हम बोलते हैं banking of road ठीक है तो the system of raising the outer edge of a curved road above its inner edge is called the banking of the curved road मैंने सारे notes में बढ़ियां तरीके से महनस से बनाया है कि आप एकदम तीर मार दीजे समझगे न कोई है banking हो रहे कोई यही निशन में आगा तो करेंगे किया आगे तो the angle through which the outer edge of the curved surface curved road is raised above the inner edge is called the angle of banking तो यह दिखी यह यह बहारी हिस्सा था road का और यह अंदर का यह angle of banking theta है theta से इसको उठा दिया है अब यहाँ पर जो forces आपको दिखाई पड़ रहे है वो forces कौन कौन से दिखेंगे अभी यहाँ लिखे भी है जो समझाओंगा mg नीचे लग गया force reaction force इसके इस surface के normal r इस r के दो component ले लो theta यह है तो theta यह हो जाएगा this is r cos theta इधर r sin theta इधर अब vertical movement तो कोई हो नहीं रहा है गाड़ी उचल तो रही नहीं है तो r cos theta mg के बराबर हो जाएगा balance हो गई शड़क पे चलेगी और यह जो r sin theta है ना यह r sin theta आपको centipetal force provide करेगा और r sin theta के साथ साथ इस पे लगने वाला friction भी अंदर की तरफ यह दोनों मिलके आपको centipetal force देंगे यहां तक कि अगर f 0 भी हो जाए friction force तो भी r sin theta आपका सच्चा साथी है काफी मदद करेगा आपकी बाद पकड़ में आरी होगी आपको तो यहीं लिखा है कि दिखिए क्या-क्या forces है weight mg acting vertically downward जो समझाया आपको normal reaction जिस surface पे उसके normally force of friction acting downward along the inclined plane यह force of friction का direction है इस तरीके से force of friction लग रहा है अब क्या होगा देखिए यहां पर r sin theta plus f cos theta mv square भाई r के बराबर है अब centipetal force में क्या है देखिए r sin theta अब यह देखिए यहां पर f है theta तो इसके दो component ले लीजिए f के friction force के यह हो गया f cos theta और यह हो गया f sin theta ठीक तो यह अंदर यह दोनों मिलके centipetal force दे रहे हैं तो r sin theta f cos theta r sin theta f cos theta मिलके mv square by r जो centipetal force अपको offer कर रहे हैं और यहां दूसरी equation देखिए mg plus f sin theta अब यह जो mg है न यह इस mg में यह part जोड़ गया mg plus f sin theta is equal to r cos theta mg plus f sin theta is equal to r cos theta यह equation number 2 है इन दोनों को solve कर लेंगे तो v की value यह मिल जाएगी on solving these two you will get v is equal to under root rg mu plus 10 theta upon 1 minus mu 10 theta यह velocity होगी आपकी जिस velocity से आप banking of road पे घूम सकते हैं theta है angle of banking mu है coefficient of friction इससे आप calculate radius वो जिस radius से मुड रहा है अब यहाँ पर अब इंटरस्टिंग चीज़ क्या देखें अभी एगली slide में कि अगर हम mu को 0 भी कर दें तो भी velocity हमारे पास finite आ रही है यानि अगर हम धीरे मुडे banking road पे और टायर घिसे भी हैं तो अभी मुड जाते हैं कोई दिक्कत नहीं होती तो यहाँ पर अगले में देखें यह formula लिखाया था कि V maximum कितना हो जाएगा V maximum इतना हो जाएगा इस formula को ध्यान कर सकते हैं बहुत अच्छी पढ़ाई के लिए और अगर mu की value 0 पूट कर दें यहां कि मालीजे friction लगी नहीं रहा है एकदम सड़क चिकनी हो गई है आपके टायर चिकने हो गए है लगबग ऐसी स्तिती है कि friction लगी नहीं पा रहा है तो उस दशा में भी V की value RG 10 theta है यहीं इतनी speed से अगर आप घुमाएंगे तो भी घुमा ले जाएंगे interesting बात है माल लिजे वहाँ पर कुछ तेल गिरा हुआ है friction 0 है लेकिन फिर भी speed कम कर देंगे तो इस speed से banking of road पे आप चले जाएंगे लेकिन अगर banking of road नहीं होगी cable friction के बरोसे है तो तेल पड़ा है तो आप भी भगवान बरोसे है फिसल ही जाएंगे आप बात समद रहे हैं banking of road का फाइदा तो यह banking of road का फाइदा इसी में अब cycle की बात कर लेते हैं bicycle की भी बात कर लेते हैं उसका भी बात है समझ ले यह bicycle की कहानी है bending of a cyclist कैसे होती है अब जो cycle बंदा चला रहा होता है आप चला रहे हैं हम चला रहे हैं उस समय हम अक्सर जब turn करते हैं न तो हम जुक जाते हैं हमने देखा होगा हम जिस तरह मुड़ते हैं जुक के अराम से मुड़ लेते हैं या आपने ओलम्पिक वेगरा या बड़े गेम्स में इसिन गेम्स में जो racer नहीं हो तो cycle में वो तेस चलाते हैं वो भी जब मुड़ते हैं तो देखी एकदम या motorcycle देखी होगी motorcycle जब मुड़ते हैं जमीन से उनका पैट टच हो रहा है इतना जमीन के पास लिया इतना जुक जाते है लगता है कि फिसल ही न जाएं इसलिए जुकते हैं क्योंकि वो अराम से उतनी speed से मुड़ पाएं क्योंकि उनका V बहुत जादा है velocity और अगर वो जुक के उस चीज को समालेंगे नहीं तो दर्शकों के उपर चड़ा देंगे तो यह देखें यहां कहानी क्या होती है यह cycle सवार है यहां पर बैठा हुआ है अब यहां पर यह यहां action लगाएगा इसका reaction यह आर इधर मिलेगा cycle पर बंदे सहित इसका यह कितना यह मुड़ा है this is theta यही theta यहां पर आ गया इसके दो component ले लो r cos theta vertical r sin theta horizontal और weight तो हमेशा नीचे लगेगा ही अब इसको balance कर दीजे देखिए r cos theta mg के बराबर और r sin theta आपको दे रहा है mv square by r अब इसको mv by square को r sin theta के बराबर करोगे तो यह 10 theta is equal to v square upon rg यानि आपको angle अगर निकालना है कि कितने angle से आप मुड़ना चाहते हो तो अगर देखिए अगर आपकी velocity बहुत जादा है तो यह angle की value बहुत जादा निकलेगी यहां देखिए velocity is very high then 10 theta की value जादा हो जाएगी यानि theta जादा रखना पड़ेगा आपको theta जादा रखने का मतलब है जुकना जादा पड़ेगा आपको क्योंकि यह angle उपर जुकाओ का angle लिया है vertical direction से इसलिए वो लोग बहुत जादा जुक के मोड़ते हैं यह cycle हम लोग चलाते हैं तो हम भी थोड़ा जुक जाते हैं जिससे हमें यह advantage मिल सके उमीद है यह बात आपको समझ में आई होगी एक numerical देख लेते हैं इसमें जिससे और understanding बढ़ जाए तो यह देखिए numerical इस circular race track of radius 300 meter इस bank यह road banking की काहानी है वो 15 degree का banking किया गया है तो यहाँ पर r की value है 300 meter और angle है 15 degree if the coefficient of friction between the wheels of a race car and the road is 0.2 mu s की value दी है 0.2 according to question what is the optimum speed of the race car to avoid wear and tear on its tire तो यह हो गई आपकी जो optimum speed है जहाँ पर friction हमारा mu 0 हो जाए for optimum speed wear tier 0 wear and tear to put 0 यानि इसका मतलब क्या है mu 0 friction नहीं होगा तो to put नहीं होगी उस दशा में V naught क्या होता है RG 10 theta भी पढ़ा था mu 0 होने पर अब इसकी value लिख दो यहाँ पर तो R है 300 G है 9.8 और 10 15 10 15 की जो value है वो देखे रखेंगे क्योंकि याद तो कोई कर नहीं पाता 0.2679 अब इससे आप calculate जब करोगे तो आ जाएगा 28.1 meter per second यह पहले वाले का अंसर आगा कि wear tier जहां पर ना मिले दूसरा कह रहा है maximum permissible speed to avoid slipping बिना slip हुए maximum speed तो maximum speed की value क्या हो जाएगे भी जो formula इस्तमाल किया था under root rg mu plus 10 theta upon 1 minus mu s 10 theta यह भी mu s है अब value डाल दीजे यहाँ पर तो 300 into 9.8 और 0.2 plus 10 15 था जो कि था 0.2679 1 minus 0.2 into 0.2679 अब इसको जब आप calculate करेंगे तो यह value आजाएगी 38.1 meter per second यह रहा आपका second answer मैं इसलिए बता रहा हूँ कि अच्छे सवाल भी लगा पाएँ पूरी बात सरल शब्दों का explain किया detailed video है पूरी महनस से बना है with good presentation कि आप इसका फाइदा उठा सकें यह screenshot आप ले लिजे और फिर बात करेंगे आगे और इसको मैं मेरे कासे ले लिया होगा यह note down के लिए पूरी बात आ गई इसमें तो आपने देखा यह पूरा कि किस तरीके से मैंने यह अरविन सर one shot is different from others लेकिन आपसे वादा मुझे यह चाहिए दो वादे चाहिए वीडियो कर लाइक पसंद आया है तो लाइक करने में कुछ नहीं जाता अरविन सर को motivation आता और अपने दोस्त को share कीजिए वीडियो अगर पसंद आया है तो उसका भी भला होगा मुझे motivation मिलेगा positive कि मैं और अच्छे वीडियो आपके लिए लेखे आऊ आपकी तरफ से मुझे ये गुरु दक्षणा होगी जिसमें आपका कोई खर्चा नहीं है तो positivity फैलाईए share कीजिए अपने दोस्त को और उसे अलग कैसे वीडियो था ये पूरा का ध्यान दीजिए सभी topic cover किये गए हैं इसमें किसी बच्चे को कुछ नहीं आता है तो भी zero to hero है सारी बात explain कर दी है यही नहीं पढ़ाते वक्त कोई fall to talks नहीं की है pure teaching है जो आपके फायदे का सौधा है कई बच्चों को presentation चाहिए होता है उसका भी बंदुबस्त किया है आप Arvind Academy टेलिग्राम चैनल जॉइन कर ले link description में दिया है इसका presentation भी मिल जाएगा आपको बढ़िया पढ़ाई कीजे और कई बच्चे मेरा course Arvind Sir का course लेके पढ़ना चाहते हैं तो उनके लिए Arvind Academy एप है उसका link भी description में click करके download कर लिजे और suitable course देखके ले लिजे जो आपको काफी अच्छे नंबर दिलवा सकते हैं उमेद ये वीडियो पसंद आया होगा अगला वीडियो फिर से जल्दी ही लेके आऊँगा Thank you very much Wish you all the best Bye